राजेश जी माला ले आइए। पूज्य महाराज जी के दर्शन हेतु जो है आप सुभारती चैनल के ऑफिस से समय निकालकर, बहुत बहुमूल्य समय इनके पास है, सपरिवार। बाबूजी बहुरानी आ रही हैं, बिटिया आ रही है, जल्दी आ जाए बहन जी। अच्छा माता जी आई, ठीक,
मैं ये निवेदन कर दूं आप सभी को राम राम करते हुए, आदरणीय श्री आर पी सिंह जी दैनिक प्रभात जो Meerut का एक बड़ा पेपर है उसके भी संपादक हैं, बहुत ही विद्वान हैं, और उन्होंने सुना कि बाबूजी की गोल्डन जुबली के अवसर पर ये कथा हो रही है, तो वो पचास किलो की ही माला लेकर आए। तो ये
जय।
हालांकि मेरी गर्दन जो है वो सबने संभाली हुई है। बहुत अच्छा। बोले हनुमान जी महाराज की,
आराम से रखें, जय
एक
जय
माला उतरने के बाद
सुभारती चैनल की बहुत अच्छा, बहुत शुभ।
जय। भले ही पूज्य महाराज जी भले ही बहुत भार वाली माला हो, लेकिन कभी कभी भक्त के मन के भाव को रखने के लिए वो भार सहना पड़ता है।
राजन ये माला संभाल के रखवाओ, अभी कथा के प्रसाद के रूप में जब आरती होगी तो बाबूजी को जोड़े सहित ये माला पहनाएंगे,
पहनाई जाएगी गोल्डन जुबली पर।
क्योंकि ये प्रसाद हो गया और ये बहुत ही है।
ये हम लोगों का सौभाग्य होगा।
हाँ एक मिनट।
मन, मंदिर में रखवाएं ठीक से। हाँ बुलवा दो। हाँ?
नहीं, ये हम लोगों का सौभाग्य होगा कि ये माला दोबारा आपको पहनाई जाए आदरणीय गुप्ता जी को। ये सुभारती चैनल का और महाराज जी हम सबका सौभाग्य है। धन्यवाद।
अब मैं पूज्य महाराज जी के चरणों में सभी भक्तों की ओर से नमन वंदन निवेदन करता हूं कि पंचम सोपान की कथा का रसपान हम सभी भक्तों को कराएंगे। पूज्य महाराज श्री।
जी धन्यवाद भाई साहब। इसे चलवा दें थोड़ा, एक थोड़ा सा इधर करेंगे, इधर माइक पर ना लगे।
आप सभी को राम राम। जोर से बोलिए राम राम। अपनी कमर सीधी कर लें और मेरे साथ तीन बार ओम का उच्चारण करें, मंगलाचरण का गायन करें। देखिए, आज के लिए विशेष निवेदन कर रहा हूं। वैसे तो हमेशा ही हम लोग कहते रहते हैं कि गाइए गाइए, लेकिन आज के लिए विशेष निवेदन इसलिए कि आज सुबह दस बजे के बाद एकादशी का पुण्यकाल प्रारंभ हो गया है। कल दोपहर तक रहेगी एकादशी। तो ऐसे एकादशी के अवसर पर, वो भी इतने पवित्र स्थान में बैठकर आप जितना अपनी वाणी का सदुपयोग कर सकें उतना अच्छा है। तीन बार ओम का उच्चारण करेंगे। ओ वर्णानामर्थ संघानां रसानां छन्दसामपि मंगलानां च कर्तारौ वंदे वाणी विनायकौ। आदितस्य नमस्कारा ये कुर्वन्ति दिने दिने आयुर्प्रज्ञा बलं वीर्यं तेजस्तेषां च जायते। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। लोकाभिरामं रणरङ्गधीरं राजीवनेत्रं रघुवंशनाथं कारुण्यरूपं करुणाकरं तं श्रीरामचन्द्रं शरणं प्रपद्ये।
मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। बोली राजा रामचंद्र भगवान की श्री हनुमान जी महाराज
जय। की जय।
श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार, बरनहु रघुबर बिमल यश जो दायक फल चार। बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार। मोसम दीन न दीन हित तुम समान रघुबीर, अस विचार रघुवंश मणि हरहु विषम भव भीर। श्री राधा मेरी स्वामिनी मैं राधे को दास, जन्म जन्म मोहि दीजियो श्री वृंदावन वास। श्री राम जय राम जय जय राम,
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 श्री राम जय राम जय जय राम।
मंगल भवन अमंगल हारी,
मंगल भवन अमंगल हारी,
द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी,
द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी।
जय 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 हनुमान गोसाई,
जय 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 हनुमान गोसाई।
कृपा करहु गुरुदेव की नाई,
कृपा करहु गुरुदेव की नाई।
जहि विधिनाथ होए हित मोरा,
जहि विधिनाथ होय हित मोरा।
करहु सो बेग दास मैं तोरा।
करहु सुबेग दास मैं तोरा।
सब गाई। दीन दयाल बिरद संभारी,
दीन दयाल बिरद संभारी।
हरहु नाथ मम संकट भारी।
हरहु नाथ मम संकट भारी।
श्री राम जय राम जय जय राम।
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 सादर शिव ही नाई अब माथा,
सादर शिव ही नाई अब माथा।
वरनहु विशद राम गुण गाथा।
सादर शिव ही नाई अब माथा।
वरनहु विशद राम
राम गुण गाथा।
जय जय गिरिवर राज किशोरी, जय जय
गिरिवर राज किशोरी।
जय महेश मुख चंद्र चकोरी,
जय महेश मुख चंद्र चकोरी।
जय गज बदन षडानन माता,
जय गज बदन षडानन माता।
जगत जननी दामिनी द्युति गाता।
जय गज बदन षडानन माता। जगत जननी दामिनी द्युति गाता।
राम कथा कलि कामद गाई,
राम कथा कलि कामद गाई।
सुजन सजीवन मोरी सुहाई,
सुजन सजीवन मोर सुहाई।
गुरु पे तुमा तु महेश भवानी,
गुरु पितु मातु महेश भवानी।
प्रणवौ दीन बंधु दीनदानी।
पितु मातु महेश भवानी, प्रणवहु दीन बंधु दीनदानी।
हे सादर शिव ही नाई अब माथा, बरनहु विशद राम गुण गाथा।
सादर शिव ही नाई अब माथा, बरनउँ विशद राम गुण गाथा।
बोलिए सरस्वती मैया की श्री गणेश जी महाराज की श्री सदगुरुदेव महाराज की श्री गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज की आज के आनंद की सब संतन की सब पितरन की सब देवन की गंगा मैया की ओम नमः पार्वती पतये हर हर महादेव।
जय, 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 जय।
आप सभी को पुनश्च प्रणाम करते हुए आज श्री राम कथा के इस पांचवें सत्र में आप सबका स्वागत। आइए, कल की कथा में हम सब लोग जिस प्रसंग में थे उससे आगे बढ़ते हैं। कल आपने भगवान की बाल लीलाओं के साथ साथ अहिल्या उद्धार तक की कथा सुनी। अहिल्या जी को रामचरितमानस में बुद्धि का प्रतीक माना गया है। ये जो राम का नाम है, इस कलिकाल में करोड़ों लोगों की बुद्धि को शुद्ध कर रहा है। भगवान ने तो एक ही की बुद्धि शुद्ध की। राम एक तापस तिय तारी, नाम कोटि खल कुमति सुधारी। यानी भगवान के नाम से, उनकी कथाओं से, उनके चरित्र से प्रेरणा लेकर करोड़ों लोगों की बुद्धि शुद्ध होती है। ये ज्ञान यज्ञ है। तो कल अहिल्या जी की कथा आपने सुनी। गंगा जी के जैसे उत्तर की ओर आप देखते हैं, इधर अलग प्रांत है, उधर अलग, इधर ब्रज शुरू होता है, गंगा जी के उधर रोहिलखंड शुरू होता है। ऐसे ही बिहार में आप जाएंगे तो गंगा जी के दक्षिण में मगध है और गंगा जी के उत्तर में मिथिला है। मिथिला में थोड़ा हिमालय का भी हिस्सा है।
अभी भारत सरकार की लापरवाही से वो अलग देश हो गया नेपाल, लेकिन वास्तव में तो वो हिंदुस्तान का ही हिस्सा है। जैसे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के पहाड़ को हम उत्तराखंड बोलते हैं, जैसे पंजाब के पहाड़ को हम हिमाचल प्रदेश बोलते हैं, उसी प्रकार पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के पहाड़ को हम नेपाल बोलते हैं। बाद में जो बंगाल का पहाड़ है उसको हम दार्जिलिंग बोलते हैं। तो ऐसे ये वैसा ही पहाड़ है। ये चारों ओर जो भारत माता के उत्तर में भगवान ने हिमालय दिया है। तो नेपाल में ये मिथिला राज्य का काफी प्रभाव नेपाल में है। अभी भी आप जाएंगे तो अभी भी जो जनकपुर है वो नेपाल में ही है। नेपाल में दो और जिले हैं, एक जिले का नाम है धनुष, एक जिले का नाम है फरसा। यानी जहां भगवान ने धनुष तोड़ा उस जिले का नाम है धनुष, और जहां परशुराम जी महाराज अपना फरसा रख के गए बाद में, उसके जिले का नाम ही फरसा है। तो नेपाल अपना बहुत धार्मिक क्षेत्र है। और कल मैंने आपको जिक्र किया था कि नीलगिरी पर्वत का, भुशुंडी जी का, वेणी, कागवेणी, मुक्तिनाथ, दामोदर कुंड जहां से गंडकी नारायणी नदी निकलती है, सब नेपाल में है। तो वहां से भगवान गंगा जी पार करके फिर उत्तर की ओर मिथिला की ओर बढ़े हैं। और जनकपुर में बाहर एक बगीचे में विश्वामित्र जी ने कहा कि यहां हम रुकते हैं। तो भगवान को उपवन बहुत पसंद है। ताग बाग तड़ाग बिलोक प्रभु हर्षे बंधु समेत, बहुत प्रसन्न हुए। क्योंकि जनकपुर में सरोवर भी बहुत है। आप ब्रज में जाएंगे तो सब जगह सरोवर ही सरोवर मिलेंगे। तो भगवान को सरोवर बहुत प्रिय है। तड़ाग माने सरोवर, बाग तड़ाग बिलोक प्रभु हर्षे बंधु समेत। बागों को और सरोवरों को देखा तो भगवान प्रसन्न हो गए। मैं आपकी जानकारी के लिए निवेदन कर रहा हूं कि जब भी आप जनकपुर जाएंगे तो आप देखेंगे एक सौ आठ सरोवर हैं जनकपुर में। तो भगवान की जितनी भी लीलाएं हुई हैं वो जनकपुर में जब शादी हुई तो भाई तिलक कहाँ होगा, तो सिंदूर कहाँ भरा जाएगा मांग में, तो फेरे कहाँ पड़ेंगे, वो हर क्रिया किसी ना किसी सरोवर के किनारे हुई है। अच्छा, जल के किनारे आप कुछ भी करते तो कितना अच्छा लगता है जल के किनारे। तो इतना सुंदर शहर है जनकपुर। अब भगवान जनकपुर में प्रवेश कर रहे हैं तो मैं अलीगढ़ वालों की जनकपुर वालों से थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवा देता हूं, क्योंकि अलीगढ़ भी अयोध्या ही है। आप मानिए जब जहां कनक बिहारी सरकार उपस्थित हैं तो अयोध्या ही है।
और आप लोगों को बारात में चलना है भगवान के साथ जनकपुर। तो पहले जनकपुर वालों से आपका परिचय हो जाए, कैसे लोग हैं जनकपुर के, वहां की नारियां कैसी हैं, वहां के पुरुष कैसे हैं, उनका परिचय गोस्वामी जी ने दिया। पुर नर नारी सुभग शुचि संता, पुर नर, गाते चलिए,
पुर नर नारी सुभग सुचि संता,
धर्मशील ज्ञानी गुणवंता, धर्मशील
ज्ञानी गुणवंता।
मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु सो
दशरथ अजिर बिहारी,
और नर नारी सुभग शुचि संता, धर्मशील ज्ञानी।
गुणवंता।
तो थोड़ा इसको समझिए कि जैसा राजा होता है वैसी प्रजा होती है। यथा राजा तथा प्रजा। क्यों होती है? क्योंकि संस्कार कभी भी नीचे से ऊपर नहीं जाता, ऊपर से नीचे आता है। बड़े लोग ने जो कपड़े पहने वही कपड़ों का फैशन नीचे तक पहुंच गया। बड़े लोग जैसे शादी करेंगे, जैसे उन्होंने बफे सिस्टम शुरू किया तो सबने कुल्लड़ पत्तल छोड़ के बफे सिस्टम पर आ गए। जो भी श्रेष्ठ लोग करेंगे, जो समाज में बड़े लोग माने जाते हैं, वो नीचे वाला समाज उसी को फॉलो करेगा। यज्जदा चरति श्रेष्ठा तत्व देवेतरो जना यत् प्रमाणम कुरुते लोकस्तदनु वर्तते। भगवत गीता में भगवान बोले हैं, दुनिया उन्हीं को फॉलो करती है। अब जनकपुर के लोग संत भी हैं, ज्ञानी भी हैं, गुणवान भी हैं, पवित्र भी हैं। पुर नर नारी सुभग शुचि संता, धर्मशील ज्ञानी गुणवंता। क्यों है? क्योंकि वहां का राजा इतना पवित्र मन का है। वहां का राजा कौन है? जिसको विदेह बोलते हैं। विदेह माने क्या होता है? जो देह पर ध्यान ना दे। हम लोग ज्यादातर ऊपर की चीजों को देखकर प्रभावित होते हैं कि इनकी जाति क्या है, इनका व्यवसाय क्या है, इनकी पोजीशन कैसी है, इनका वो कैसा है, वो कैसा है, बहुत सारी चीजें। जनक जी सबके अंदर आत्मा को देखते हैं, वो विदेह हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है। उस समय के सबसे ज्ञानी गुरु के शिष्य हैं वो याज्ञवल्क्य जी के शिष्य हैं, अष्टावक्र भी उनके गुरु हैं। तो ऐसे ज्ञानी राजा के यहां भगवान पहुंचे हैं, इतने योग्य लोग हैं। आप ये सोचिए कि जानकी जी का अवतार जनकपुर में क्यों हुआ होगा, ये सोचने की बात है। भाई राम जी का अवतार अयोध्या में क्यों हुआ?
आज तक संसार में कोई ऐसा चक्रवर्ती सम्राट नहीं हुआ जिसके घर भगवान ने जन्म लिया हो। एक का भी नाम मुझे बता दीजिए आप। भगवान का अवतार यदि किसी चक्रवर्ती के घर हुआ तो उस चक्रवर्ती का नाम है दशरथ। क्यों है? क्योंकि उनके गुण बहुत महान हैं। दशरथ जी का इंट्रोडक्शन कराया गया कि धर्म धुरंधर गुणनिधि ज्ञानी, हृदय भगति मति सारंग पाणी। जिनकी बुद्धि में सदैव भगवान को समर्पित बुद्धि रहती है, हृदय में भक्ति है। हमारे कबीर साहब हुए ना, कबीर साहब इतने बड़े संत हुए, तो कबीर साहब के दो बेटे, दो बच्चे थे, एक बेटी थी, एक बेटा था। बेटे का नाम था कमाल और बेटी का नाम था कमाली। तो कमाल तो थोड़ा बिगड़ गया, उन्होंने कहा कि डूबा वंश कबीर का उपजा पूत कमाल। लेकिन जो कमाली थी वो बड़ी संत हुई, सूफी संत हुई वो, उसके बहुत भजन हैं। तो जो बहुत हिट गाना एक देश का हुआ जो लता जी ने गाया, वो फिल्म में उसका फिल्मकारों ने दूसरी दृष्टि से उपयोग किया, लेकिन वास्तव में वो सूफी गाना वो भक्ति के लिए गाया गया। तो वो गाना आपने सुना होगा, एक लाइन में उसकी सुनाता हूं, वो कमाली का गाया हुआ है पांच सौ साल पहले। रंग महल के दस दरवाजे, ना जाने कौन सी खिड़की खुली थी, सैया निकस गए मैं ना लड़ी थी, सैया
निकस गए मैं ना लड़ी थी।
सर को झुकाए मैं तो चुप के खड़ी थी, सैया निकस गए मैं ना लड़ी थी,
सैया निकस गए मैं ना लड़ी थी।
तो ये जो भजन है ये सूफी भाव में गाया गया है। जैसे गोपी भाव है तो गोपी माने आत्मा और कृष्ण माने परमात्मा। जितने भी लोग यहां बैठे हैं हम सब अपनी आरती में गाते हैं, तुम हो एक गोचर सबके प्राणपति, गाते हैं कि नहीं? सबके प्राणों के पति। अब ये अंदर से सुमिरन कब छूट जाता है? सैया निकस गए माने भगवान का सुमिरन छूट गया।
सुंदरकांड में जब श्री हनुमान जी सीता जी की खोज करके आए और उन्होंने बताया कि दीनदयाल विरत संभारी, हरौ नाथ मम संकट भारी, तो भगवान ने हनुमान जी से पूछा कि सबसे भारी संकट कौन सा होता है? ए हनुमान, सबसे भारी संकट कौन सा है, बोलो। हनुमान जी ने कहा, कहे हनुमंत विपत्ति प्रभु सोई, जब तब सुमिरन भजन न होई। जिस क्षण आपका सुमिरन छूट जाए, जिस क्षण आपकी विस्मृति हो जाए, वही सबसे विपत्ति का क्षण है। तो साधु के लिए, सन्यासी के लिए, यानी जिसने अपना सारा जीवन परमात्मा को समर्पित कर दिया, उसके लिए सबसे संकट की घड़ी वही है जब उसका विस्मरण हो जाए और संसार का सुमिरन होने लगे। इसलिए कबीर की बेटी गा रही है। अब ये रंग महल के दस दरवाजे कौन से हैं? पांच हमारी कर्मेंद्रियां हैं और पांच हमारी ज्ञानेंद्रियां हैं। इनमें से एक भी अगर खिड़की खुल गई, एक भी जगह गड़बड़ हो गई, एक भी मोर्चे पर हमारी हार हो गई, यानी जीव अगर स्वाद में फंस गई, आंख अगर रूप में फंस गई, कान अगर शब्द में फंस गए, तो वहीं भगवान का सुमरन निकल जाता है, विस्मृति हो जाती है। इसलिए बहुत गहरी पंक्ति है। रंग महल के दस दरवाजे, ना जाने कौन सी खिड़की खुली थी, सैया निकस गए मैं न लड़ी थी।
सैया निकस गए, सैया निकस गए, मैं ना लड़ी थी।
जरा गाइए, इतना क्लासिकल गाने को आपको सामान्यता नहीं मिलेगा, ये शास्त्रीय है। क्या बंशी है, जय हो। छोड़ पिया घर नैहर जाऊं, छोड़ पिया
घर नहर जाऊं,
कौन दहरी अब शीश नवाऊं, कौन
कौन तेरी अब शीश नवाऊं।
कर सिंगार में तो दुल्हन बनी थी, ऐसी दुल्हन से कुंवारी भली थी, सैया निकस
गए, मैं ना लड़ी थी, सैया निकस गए, मैं ना लड़ी थी।
सर को झुकाए मैं तो चुप के खड़ी थी, सैया निकस गए मैं न लड़ी थी,
सैया निकस गए मैं ना लड़ी।
तो ये आप सबसे सुधी श्रोता हैं, सबसे पहले आते हैं। थोड़ा सा आपके सामने ये निवेदन हुआ। आजकल लोग क्या कहते हैं कि साहब आजकल खाने पीने की बात मत करिए, आजकल तो सब चलता है, सब ये होता है, सब वो होता है। तो देखिए, जिनको अपने जीवन का पुरुषार्थ सार्थक करना है, वो जो चाहते हैं कि अंत में नारायण स्मृति हो, जो चाहते हैं कि हमारा चित्त चित्रकूट बने, उनको तो देखो भाई दसों दरवाजों पर ध्यान रखना पड़ेगा, है ना? क्योंकि आपके अंदर एक थानेदार नहीं है, आप एस पी हैं, एस पी कप्तान हैं आप। आपका मन कौन है? Superintendent of police. और आपके अंदर उसके अंडर में दस थानेदार हैं। और वो दस थानेदार कहाँ हैं? आपकी इंद्रियों पर। दस थानेदार आपकी दस इंद्रियों पर तैनात हैं। और थानेदारों की आदत कैसी है कि जैसे ही माल आया नंबर दो का, वो तुरंत पास। बस अगर आपने ध्यान नहीं रखा तो थानेदार बिगाड़ देंगे। आवत देखही विषय बयारी, आवत
विषय बत देख विषय प्यारी,
उत्तरकांड में, तब हठ देही कपाट उघारी, तब हठ
देही कपट उघारी।
इंद्री द्वार झरोखा नाना, जह तह सुर बैठे कर थाना, सैया निकल।
कस गए मैं ना लड़ी थी, सैया निकस गए मैं ना लड़ी थी।
तो ये दस थानेदार बैठे हैं, जैसे ही इनका भोग आता है वैसे ही किवाड़ खोल देते हैं। आपके अंदर जो ज्ञान का दीपक जल रहा है आंधी से बुझ जाता है, हवा का झोंका आया दीपक बुझ गया। इसलिए अगर अपने अंदर हमेशा प्रकाश करना चाहते हैं तो आपको क्या चाहिए? आपको भक्ति चाहिए। इसलिए जनक जी के राज्य में ज्ञान तो बहुत है, भक्ति नहीं थी। इसलिए उन्होंने भगवान से क्या प्रार्थना की? प्रभु मुझे भक्ति दो, क्योंकि ये ज्ञान का दीपक बार बार बुझता रहता है। अभी हम बहुत ज्ञान की बात करें, सामने बढ़िया रसगुल्ला आ जाए तो तुरंत, जीभ मचल जाए। तो ये ज्ञान का दीपक हमेशा बुझेगा, लेकिन अगर भक्ति की चिंतामणि आपको प्राप्त हो जाए तो परम प्रकाश रूप दिन राती, नहीं कछु चाहिए दिया घृत बाती। इसलिए जनक जी को भक्ति देवी प्राप्त हुई है, इसलिए पूरे जनकपुर में उजाला ही उजाला है। इसलिए जनकपुर के लोग ज्ञानी भी हैं, धर्मात्मा भी हैं, संत भी हैं। आइए चलिए, कुछ ये तो वैसी चर्चा हो गई, थोड़ा सा मैं आपको ये निवेदन करना चाह रहा था कि जनक जी को भक्ति देवी किस क्वालिटी के कारण प्राप्त हुई। आखिर जगत जननी ने, जगदम्बा ने जनकपुर में ही क्यों जन्म लिया, आखिर जनक जी को अपना पिता क्यों स्वीकार किया, ये जरा सोचने की बात है। आपने एक कहानी सुनी होगी कि जनकपुर में एक बार अकाल पड़ा, बारह साल मिथिला में अकाल पड़ा। पुराने जमाने में ना ट्यूबवेल्स थे ना नहरें थीं, बारिश पर कृषि थी, लोग त्राही त्राही करने लगे, भूखे मरने लगे। पुराने जमाने में कोई I T की इंडस्ट्री या अन्य इंडस्ट्रीज भी नहीं थी, केवल खेती ही सबसे बड़ा बिजनेस था। तो ज्योतिषियों ने कहा कि अगर राजा सोने का हल चलाएगा तो बारिश होगी। तो राजा ने सोने का हल चलाया। आप ध्यान रखिए, कोई व्यक्ति भी अगर हल चलाता है तो फालतू में तो चलाता नहीं है, अपने बिजनेस के लिए चलाता है। वो हल इसलिए चलाता है कि एक दाना बोऊंगा तो हजार दाने निकलेंगे। होता है कि नहीं? आप एक मक्का का दाना बोते हैं तो हजार दाने उसमें से निकलते हैं, कई भुट्टे उस पर लगते हैं। एक गेहूं का दाना बोलते हैं तो उस पर बाली लगती है, उस वो आप काटते हैं। लेकिन जनक जी की विशेषता देखिए कि उन्होंने हल चलाया, लेकिन उन्होंने उसमें बीज नहीं बोया, यानी उन्होंने निष्काम कर्म किया। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि भारत सरकार ने भी अस्सी करोड़ लोगों को पूरे दो साल तक फ्री राशन दिया। क्यों दिया? क्योंकि ये लोकतंत्र है, इनको वोट लेना था, जनक जी को तो वोट नहीं लेना था, क्योंकि जनक जी लोकतंत्र के राजा नहीं है। जनक जी जनता के पैसे से, जनता के वोटों से राजा नहीं बने हैं, तलवार के बल पर राजा है। पुराने जमाने में जितने राजा होते थे तलवार के बल पर होते थे। लेकिन सोने का हल चलाने का मतलब है कि जनक जी ने अपना व्यक्तिगत खजाना, अपना व्यक्तिगत धन जनता की भूख मिटाने के लिए खर्च किया, तब उनको भक्ति देवी प्राप्त हुई। आप कितने भी ज्ञानी हैं, ये तो दुनिया गा रही है कि सिया राम में सब जग जानी, लेकिन अगर किसी को दुख हो रहा है तो उसका दूर करने में तो प्रयास कर नहीं रहे।
तो जब आपका दिल समाज के लिए धड़के और जब आप उसके कष्ट दूर करने के लिए अपने व्यक्तिगत सुखों की भी तिलांजलि दें, व्यक्तिगत सुख सुविधाओं का त्याग करें, तब तब होता है सिए राम में सब जग जानी, और तब आपकी गोदी में भक्ति देवी आती है, तब आपके ऊपर भक्ति देवी की कृपा होती है। तो जानकी मां का जन्म जनक जी के यहां हुआ, इसलिए हुआ कि जनक जी ज्ञानी भी हैं लेकिन कर्मयोगी भी हैं। वो ज्ञान के अनुसार ही जीवन को जीते हैं। ज्ञान की सबसे पहली शर्त है कि देखिए ब्रह्म समान जग माही, जो आत्मा आपके अंदर है वही आत्मा सबके अंदर है। जो ऐसा देखता है वही सही देखता है। आत्मवत सर्वभूतेषु यह पश्यति सह पश्यति, वही वास्तव में ठीक से देखता है, बाकी लोगों की दृष्टि में तो दोष है। तो आइए, भगवान जनकपुर पहुंच गए। एक बार जयकारा लगा दीजिए, बोले राजा रामचंद्र भगवान की श्री जनकपुर धाम की जब जनकपुर आए हैं तो जरा मां को भी प्रणाम कर लें।
जय, जय।
जनक सुता जग जननी जानकी, अतिशय प्रिय
करुणा निधान की,
ताके जुग पद कमल मनावूं, जासु कृपा निर मल मति पायूं। जनक सुता जग जननी जानकी।
जनक सुता जग जननी जानकी।
तो भगवान जनकपुर में रुके। समाचार मिथिलापति आए, विश्वामित्र महामुनि आए, जनक जी को खबर लगी, जनक जी पूजन करने आए। तब तक राम लक्ष्मण जी गुरु जी के लिए बाग में से कंदमूल फल लेने चले गए। जनक जी ने आके पूजन किया विश्वामित्र जी का। उतनी देर में श्री राम और श्री लक्ष्मण जी आ गए। तो जो पंडाल लगा था, जनक जी के लोगों ने जो विश्वामित्र जी के लिए इतनी देर में पंडाल लगाया, सोफे लगाए, कुर्सियां लगाई, सब व्यवस्था की, टेंट वेंट की, उसमें जनक जी अपनी पूरी कैबिनेट के साथ बैठे थे। विश्वामित्र जी को ऊंचे आसन पर बिठा रखा था। लेकिन जैसे ही राम जी का प्रवेश हुआ, अचानक विश्वामित्र जी खड़े हो गए। अब विश्वामित्र जी अगर खड़े हो गए तो उनके साथी जितने हैं वो कैसे बैठ सकते हैं? उनके साथ जितने भी सन्यासियों का मंडल था वो सब खड़े हो गए। तो जनक जी को लगा भाई कोई बहुत बड़े वी I P आ गए, भाई ब्रह्मर्षि खड़े हो गए तो वो भी खड़े हो गए, और जनक जी खड़े हुए तो उनके साथ जितना कैबिनेट मंत्रिमंडल था वो भी खड़ा हो गया। तो कितना शानदार भगवान का फर्स्ट इंप्रेशन है, कितना शानदार उनका स्वागत है कि उठे सकल जब रघुपति आए, सब खड़े हो गए।
किसी ने पूछा विश्वामित्र जी से बाद में कि आप क्यों खड़े हुए, आपका तो चेला है, चेले के लिए गुरु थोड़ी खड़ा होता है। गुरु जी ने कहा चेला तो मेरा है, लेकिन अगर अपना बालक मुख्यमंत्री बन जाए, अगर अपना बालक राज्यपाल बन जाए, राष्ट्रपति बन जाए, तो आप उनके प्रोटोकॉल का पालन करेंगे कि नहीं करेंगे, भले ही आप उनके पिता क्यों ना हो। भाई इन्होंने ताड़का मारी, सुबाहु को मार के ऋषियों को बिल्कुल निर्भय कर दिया, यज्ञों की रक्षा कर दी, अहिल्या का उद्धार कर दिया, इनके कर्मों के लिए मैंने इनका अभिवादन किया। अगर किसी व्यक्ति का घर में ही सम्मान होगा नहीं होगा तो बाहर वाले सम्मान कैसे करेंगे? तो यहां भगवान का प्रथम स्वागत बहुत अद्भुत हुआ और जनक जी की नजर सीधे राम जी पर है। अब सीधे राम जी को देख रहे हैं तो पलक नहीं झपक रही, लगातार देखे चले जा रहे हैं। थके नयन रघुपति छवि देखे, भगवान इतने सुंदर हैं। अब मैं सोच रहा हूं जनक जी को हम थोड़ा डिस्टर्ब ना करें, उन्हें थोड़ा दर्शन करने दें। लेकिन भगवान कितने सुंदर हैं, उनकी सुंदरता पर जगतगुरु वल्लभाचार्य जी महाराज ने एक अष्टक लिखा जिसको मधुराष्टकम कहते हैं। तो उसके एक दो श्लोक हम लोग साथ में गा लें। एकादशी की पवित्र पुण्यकाल चल रहा है, तो आप गाएंगे तो अच्छा लगेगा। अधरम मधुरम बदनम मधुरम, अधरम
मधुरम वदनं मधुरम
नैनम मधुरम हसितम मधुरम,
नयनं मधुरम हसितं मधुरम
हृदयम मधुरम गमनम मधुरम,
हृदयं मधुरम गमनं मधुरम।
अभी सब गा नहीं रहे हैं। आपको दो शब्द तो परमानेंट गाने, मधुरम मधुरम, और दो ही शब्द तो याद करने हैं, तो इसलिए दो शब्द केवल याद करके दोहराने, बाकी दो तो मधुरम मधुरम है। आप गाइए, आपके मुंह में इतना मीठा रस आएगा जितना रसगुल्ले में भी नहीं आता। भगवान तो इतने मधुर है। हृदयम मधुरम गमनम मधुरम, हृदयम
मधुरम गमनं मधुरम,
मधुराधिपते रखिलम मधुरम,
मधुराधिपते रखिलं मधुरम,
वचनम मधुरम चरितम मधुरम, वचनम
मधुरम चरितं मधुरम,
बसनम मधुरम बलितं मधुरम
वसनं मधुरं बलितं मधुरं
चलितं
मधुरं भ्रमितं मधुरं चलितं मधुरं भ्रमितं मधुरं
मधुराधिपते रखिलं मधुरम।
मधुराधिपते रखिलं मधुरं।
जय हो। जय हो। गीतं मधुरं
पीतं मधुरं गीतं मधुरं पीतं मधुरं
भुक्तं मधुरं
सुप्तं मधुरं भुक्तं मधुरं सुप्तं मधुरं
रूपं
मधुरं तिलकं मधुरं रूपं मधुरं तिलकं मधुरं
मधुराधिपते रखिलं मधुरं।
मधुराधिपते रखिलं मधुरं।
वेणुर्मधुरो रेणुर्मधुरो
वेणुर्मधुरो रेणुर्मधुरो
पाणिर्मधुरो पादौ मधुरो पाणिर्मधुरो
पादौ मधुरो
नृत्यं मधुरं सख्यं मधुरं
नृत्यं मधुरं सख्यं मधुरं
मधुराधिपते रखिलं मधुरं।
मधुराधिपते रखिलं मधुरं।
हे मधुराधिपते रखिलं मधुरं।
मधुराधिपते रखिलं मधुरं।
हे मधुराधिपते रखिलं मधुरं।
मधुराधिपते रखिलं मधुरं।
वृंदावन बिहारी लाल
की जय।
भगवान कितने मधुर हैं, कितना उनका रूप मधुर है। तो जनक जी उस रूप को निहार रहे हैं।
अच्छा, एक और खास बात हुई, जैसे हम इधर बैठे हैं और राम जी का मंदिर इधर है। अब आप देखें उधर और पूछें हमसे, तो जब तक आप हमारी ओर मुख करके ना पूछें तब तक हम कैसे जाने कि आप हमसे पूछ रहे हैं। अब जनक जी देख रहे हैं राम जी की ओर और पूछ रहे हैं गुरु विश्वामित्र जी से। राम जी उधर खड़े हैं, विश्वामित्र जी इधर बैठे हैं। अब जनक जी उधर देख रहे हैं और पूछ रहे हैं, कहे नाथ सुंदर दो बालक। अब आपने एक प्रश्न पूछा और आपने प्रश्न पूछा और मैंने उत्तर नहीं दिया, तो आप दूसरा पूछेंगे क्या? दूसरा नहीं पूछेंगे। आपको लगेगा भाई बदतमीज आदमी है, सुन ही नहीं रहा। लेकिन जनक जी को इसका कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि उत्तर मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। वो लगातार क्वेश्चन पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। पहला प्रश्न पूछा, कहे हूं नाथ सुंदर दो बालक। जब उत्तर नहीं मिला तो पूछा, मुनिकुल तिलक की कुल पालक, ऋषि के बेटे हैं कि राजा के बेटे हैं?
नृप कुल
फिर भी उत्तर नहीं मिला तो फिर चौथा प्रश्न, ब्रह्म जो निगम नेति कही गावा, उभय भेष धर कोई सोईया।
नीति कही की सोई आवा।
क्या साक्षात ब्रह्म उतर आया, साक्षात भगवान उतर आया? फिर अगला प्रश्न, सहज विराग रूप मन मोरा, थकित होत जिमि चंद्र चकोरा, ओ इन्हीं बिलोकत अति अनुरागा, बरबस ब्रह्म सुख ही मन त्यागा।
चंद चकोरा अनुरागा, बरबस ब्रह्म सुख ही मन त्यागा।
जनक जी ने कहा, गुरुदेव मैं जितना इनको देखता हूं देखने का और मन करता चला जाता है, पेट ही नहीं भर रहा है और अनुराग बढ़ रहा है। अब देखिए, ये भगवान है। संसार में जिन जिन चीजों में भगवत कृपा उतरती है वहां आपका मन नहीं भरेगा, मैं गारंटी दे रहा हूं। आपको कोई दाल कोई सब्जी कितनी भी पसंद हो, अगर आपको रोज वही खिलाया जाए तो कुछ दिन बाद आप हाथ जोड़ लेंगे। कोई कपड़ा आपको कितना भी प्रिय हो, रोज वही पहनाया जाए तो आप हाथ जोड़ लेंगे। कोई फिल्म आपको कितनी भी अच्छी लगती हो, रोज दिखाई जाए तो आप हाथ जोड़ लेंगे। कोई गाना अगर रोज सुनाया जाए तो भी आप हाथ जोड़ लेंगे। लेकिन आपको अनुभव होगा, आप में से जो भी लोग पाठ पूजा करते होंगे, अगर आपको अपनी कोई माला रोज जपते हैं तो जिस दिन छूट जाएगी उस दिन बेचैनी हो जाएगी। अगर आप कोई पाठ नित्य करते हैं, भले ही आपकी पुस्तक मैली हो गई हो, भले ही उसके पेज अलग अलग हो गए हों, लेकिन वो भी इतनी प्रिय होती है, जिस दिन पाठ छूट जाए उस दिन बेचैनी हो जाती है। आरती आप रोज गाते हैं, वही आरती रोज गाते हैं। परमात्मा से संबंधित जितनी भी चीजें हैं उनसे कभी भी आपका मन नहीं भरेगा, वो अनंत है। तो जनक जी ने गुरु जी से पूछा, ये दोनों कौन है? इनको देखकर मन नहीं भर रहा है, जितना देखता हूं और देखने का मन करता है।
अब ये ये ज्ञानियों की विषय चल रहा है आपस में। तो जनक जी ने पूछा और गुरु ने क्या उत्तर दिया? ए प्रिय सब ही जहां लगी प्राणी, ए प्रिय सब। जरा गाइए,
जहाँ लगी प्राणी,
आप गाइए, समझ में नहीं आएगा आपको, चिंता मत करिए। ज्ञानियों का बात चल रही है, दोनों महाज्ञानी हैं, हम लोग तो सामान्य लोग हैं, लेकिन आप ज्ञानियों की भाषा कैसी होती है ये तो समझेंगे जरा। आप गाइए, ए प्रिय सब ही जहां लग प्राणी, ए प्रिय
सब ही जहाँ लगी प्राणी,
मन मुस्काही राम सुनि बाणी,
मन मुस्काही राम सुनि बाणी।
रघुकुल मणि दशरथ के जाए, मम हित लागी नरेश पठाए। मंगल
भवन अमंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजिर बिहारी।
आधी लाइन आप समझिए, क्योंकि आधी लाइन के बाद राम जी ने मुस्कुरा के गुरुजी को इशारा कर दिया, गुरुजी ऐसे बोलेंगे तो हमारा भेद खुल जाएगा। गुरुजी ने क्या कहा? ए प्रिय सब ही जहां लगी प्राणी। ये दुनिया के जितने प्राणी हैं ना, अब प्राणी कौन नहीं है? आपने उनको अज्ञानवश दो भागों में बांटा, living things and non living things. लेकिन प्राण तो सब में है भैया। अब तो साइंस ने प्रूव कर दिया कि सब में प्राण है। पत्थर में भी प्राण है, पत्थर में भी गॉड पार्टिकल है, इसमें भी इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन प्रोटॉन होते हैं। अब तो साइंस ने भी प्रूव कर दिया। वो कह रहे हैं सबको प्रिय हैं। अब ये क्या बात हुई? ये वो पूछ रहे हैं ये कौन है, ये कह रहे हैं सबको प्रिय है। ये ज्ञानियों की बात है। सबको प्रिय कौन होता है? भगवान, क्योंकि वो ही तो हैं सबके प्राणपति। प्रिय कौन होता है? प्रिय होने की पहली शर्त है आपका अपनापन। जैसे मान लीजिए न्यूजीलैंड बहुत अच्छा देश है, जैसे मान लीजिए जर्मनी बहुत अच्छा देश है, लेकिन आपको कौन सा अच्छा लगता है? भारत। क्यों? क्योंकि ये आपका अपना है। तो प्रिय होने के लिए पहली शर्त है अपनापन। तो भगवान सबके अपने हैं, इसलिए सबको प्रिय है। अब सबके अपने कैसे हैं? अब यहां नई पीढ़ी के बच्चे भी कथा सुनने आए हैं, उनको बताने के लिए मैं निवेदन कर रहा हूं कि जिस समय लंका पर पुल बांधा गया समुद्र पर, राम सेतु, उस पुल को बांधते समय आप जानते हैं नल नील ने वो अपनी इंजीनियरिंग से पुल बांधा।
वो पुल अभी तक पूरे संसार में सबसे चौड़ा पुल है, डेढ़ मील चौड़ा, अट्ठाईस मील लंबा। अगर आपको वो कभी पुल देखना हो तो आप रामेश्वरम का प्रोग्राम जब भी बनाएं तो उसमें अमावस्या को जरूर रखें। अगर आप अमावस्या के दिन जाएंगे तो आपको उस पुल का दर्शन होगा, क्योंकि अमावस्या के दिन समुद्र का पानी उतर जाता है। तो सुबह अगर आप पांच बजे जाएंगे तो पांच बजे से सात बजे तक आपको वो पुल दूर तक दिखाई पड़ेगा। यानी अगर आप दो घंटे में अट्ठाईस मील दौड़ सकते हैं तो आप दौड़कर भी पुल पार कर सकते हैं। सामान्यतः उस पुल के ऊपर तीन फीट से लेकर दस फीट तक पानी रहता है। पुल अभी भी है, अब डेढ़ मील चौड़ा पुल। लेकिन सुग्रीव ने कहा सर बहुत पतला पुल है, करोड़ों की सेना इस पर से कैसे पार होगी? इतने पतले पुल पर सेना कैसे? अब आपको लगेगा भाई हमारे यहां तो मुश्किल से दस दस मीटर चौड़े पुल होते हैं, उस पर भी सेना पार हो जाती है। अब ये डेढ़ मील चौड़े पुल को कह रहा है पतला है, क्यों? क्योंकि उस समय के लोग बहुत तगड़े थे। अब कितने तगड़े लोग थे? जैसे आप सब अपनी लंबाई नाप लीजिए, आप में से जो व्यक्ति चाहे वो गट्टा हो चाहे वो लंबा हो, सबकी लंबाई साढ़े तीन हाथ की होती है। हाथ माने आपकी कोहनी से और आपकी बीच की उंगली की जो नोक होती है, ये एक हाथ होता है। ये कलयुग का फर्मा है, आप नाप के देख लीजिए, आपकी सबकी लंबाई साढ़े तीन हाथ और आयु कितनी? सौ वर्ष। कलयुग में मनुष्य के लिए जो स्टैंडर्ड निर्धारित किया गया साढ़े तीन हाथ लंबाई, सौ वर्ष की आयु। लेकिन द्वापर में स्टैंडर्ड दुगना होता है, एक जीरो बढ़ जाता है, एक हजार वर्ष की स्टैंडर्ड आयु। जब द्वापर प्रारंभ होता है आठ लाख चौसठ हजार साल का होता है, तो घटते घटते वो इतने साल में सौ पर आ जाती है आयु। जैसे हम लोगों के अभी पांच हजार साल बीते हैं कलयुग के, सौ से आयु हमारी नब्बे के आसपास आ गई है, पिचासी नब्बे पिचासी नब्बे ऐसी आ गई है। अभी जब तक कलयुग पूरा होगा तब तक आप देखेंगे आयु आदमी की दस पर आ जाएगी। तो त्रेता में ये फिर एक जीरो बढ़ जाता है। द्वापर में लंबाई हो जाती है साढ़े तीन हाथ से सात हाथ, लेकिन वो सात हाथ आपके वाले नहीं, उनके सात हाथ जो सात हाथ के होते थे। त्रेता में लंबाई चौदह हाथ, आयु दस हजार वर्ष, एक जीरो बढ़ गया। इसीलिए कहते हैं कि भगवान श्री राम ने अयोध्या में दस हजार वर्ष तक शासन किया। वैसी थोड़ी किया, उनकी आयु दस हजार दस हजार वर्ष।
और उसके बाद जब सतयुग आता है तो लंबाई हो जाती है अट्ठाईस हाथ और आयु होती है एक लाख वर्ष। अब आपको भरोसा नहीं होगा तो आपको इस बात पे तो भरोसा है कि डायनासोर थे, है कि नहीं? डायनासोर थे। वैज्ञानिक कहते हैं कि आजकल डायनासोर छिपकली हो गए हैं। ये जो छिपकली है ये डायनासोर की प्रजाति है। तो जब डायनासोर छिपकली हो गया तो जब छिपकली पहले इतनी बड़ी होती थी तो आदमी कितना बड़ा होता होगा भाई। धीरे धीरे घट रहा है। अभी यहां जितने नौजवान बैठे हैं वो एक कुंटल की बोरी नहीं उठा सकते, उनकी कमर में डिस्क स्लिप हो जाएगी। लेकिन मैंने उठाई एक कुंटल की बोरी। या जितने बुजुर्ग बैठे हैं अगर उनके अगर खेती होती होगी उन्होंने एक कुंटल की बोरी उठाई है। ये अभी क्या हो गया पिछले बीस तीस साल में, क्या हो गया? ये बल आधा क्यों रह गया? अब सरकार पचास किलो का पैकेट बनाती है, एक कुंटल वाला बंद हो गया, इतना बल घट गया। अभी तीन सौ साल पहले गुरु गोविंद सिंह जी महाराज इस पृथ्वी पर थे, उनकी तलवार अभी आनंदपुर साहिब में रखी है, आप देख लीजिए, चालीस किलो की तलवार है, चालीस किलो की तलवार। आज एन एस जी का जो कमांडो होता है वो चालीस किलो वेट टोटल धारण करता है। वो तो दो तलवारें बांधते थे चालीस चालीस किलो की, दो तरकश बांधते थे, दो धनुष होते थे, कटार होती थी, कवच होता था, लोहे का शस्त्राण होता था, लोहे के हाथों के कवच होते थे। महाराणा प्रताप की तलवार पचास किलो की और छियासी किलो का भाला है, वो भी रखा है उदयपुर में। वो गुरु गोविंद सिंह जी से दो सौ वर्ष पहले थे। ढाई कुंटल वजन होता था उनके शरीर पर और उसे लेकर सुबह से शाम तक लड़ना। तो ये तो पांच सौ वर्ष की बात हो गई, तो सत्रह लाख वर्ष पहले राम जी हुए होंगे, तब कैसे लोग होंगे? इसलिए सुग्रीव ने कहा सर ये पुल काम नहीं करेगा। तो भगवान ने कहा नया पुल बना देते हैं। सुग्रीव ने कहा क्या मजाक कर रहे हैं सरकार, माता जी ने एक महीने का समय दिया था हनुमान जी को, दस दिन बचे, बीस दिन तो निकल गए। अब अगर अब अगर पुल बनाएंगे तो माता जी प्राण छोड़ देंगी। तो भगवान ने कहा पुल हमारा इतने दिन में थोड़ी बनेगा, ये तो तुम्हारा पुल बना सुग्रीव, बंदरों ने जो पुल बनाया उसमें इतना टाइम लगा, हमारा पुल बनने में बीस सेकंड लगेंगे, ओनली बीस सेकंड। सुग्रीव ने कहा कैसे? बोले देखो, भगवान टहलते हुए उस पुल पर आगे बढ़े और पूरे समुद्रों में जितने जीव जंतु थे, बड़े बड़े मगरमच्छ, बड़ी बड़ी मछलियां, बड़े बड़े नाग, बड़े बड़े कछुए, सब सागर की तह के ऊपर आ गए।
यानी सप्त महासागरों के सारे बड़े बड़े जीव जंतु वहां भगवान का दर्शन करने आ गए और वो सब सागर के जल के ऊपर तैर रहे हैं, भगवान का दर्शन कर रहे हैं। कितने जीव जंतु हैं कि जल की एक बूंद दिखाई नहीं पड़ रही है। देखन कहूं प्रभु करुणा कंदा, प्रकट भये सब जलचर वृंदा। तिनकी ओट न देखिए बारी, मगन भये हरि रूप निहारी। मंगल भवन
अमंगल हारी,
द्रबहु सुदशरथ
अजिर बिहारी।
तिनकी ओट न देखिए बारी, उनकी आड़ में जल दिखाई नहीं पड़ रहा था। सैकड़ों किलोमीटर जहां तक नजर जा रही थी जीव जंतु ही जीव जंतु। भगवान ने कहा सुग्रीव, हाँ सर, पुल बन गया, अपनी सेना को कहो कि इनकी पीठ पर पैर रख के पार हो जाए। सुग्रीव ने कहा आपने वो कहानी भूल गए प्रभु? भगवान ने कहा कौन सी? वो बंदर और मगरमच्छ वाली कहानी आपने तो सुनी होगी। एक नदी में एक मगरमच्छ रहता था, वो पेड़ पे बंदर, दोनों में दोस्ती थी। बंदर अच्छे अच्छे फल खिलाता था, मगरमच्छ अपनी पीठ पे सैर कराता था। एक दिन बहुत सारे फल आए सीजन में, तो बंदर ने टोकरी पैक करके मगरमच्छ को दी कि भाभी जी को बच्चों को ले जाओ। मगरमच्छ की पत्नी ने फल खाए, बड़े मीठे फल हैं, कहाँ से लाए? बोले वो हमारा मित्र बंदर यही खाता है। तो मगरमच्छ की पत्नी की जीभ में पानी आ गया, उसने कहा बंदर कितना मीठा होगा, उसका कलेजा कितना मीठा होगा, मैं उसका कलेजा खाऊंगी तो मैं मेरी कसम। उन्होंने कसम दे दी। अब मगरमच्छ बेचारा बहुत परेशान, दोस्ती को निभाए के पत्नी को देखे, रहना तो घर में ही था। तो उसने धोखे से बंदर को पीठ पे बिठाया और दूसरी दिशा में लेके चला घर की। बंदर ने कहा भैया इधर का ले जा रहे हो? बोले अब तो तेरा अंतिम समय आ गया, याद कर ले जैसे करना है, आज मेरी पत्नी तेरा कलेजा खाएगी, तूने भले फल भेंट किए, अब क्या करूं? तो बंदर ने कहा अच्छा भाभी जी को इतना इतना पसंद आए फल, कलेजा खाना चाहती हैं, पहले क्यों नहीं बताया, मैं छह सात कलेजे लेकर आता। तो छह सात कलेजे तू कहां से लाता? बोले हम बंदर है ना, अपना कलेजा साथ में थोड़ी रखते हैं, पेड़ पे छुपा के रखते हैं उसको, हम कूदते फांदते ना, कलेजा टूट नहीं जाएगा, तो पेड़ पर रखा है, अगर कलेजा भाभी जी को खाना है तो वो भी लेके आता हूं, अपने पूरे परिवार के ले आऊंगा। मगरमच्छ तो बेवकूफ था, वो उसे दोबारा ले गया, बंदर कूद के पेड़ पर चढ़ गया और तब से कहा हमारी आपकी दोस्ती। तो सुग्रीव ने कहा प्रभु हम तो बंदर हैं, तब से मगरमच्छ हमें ढूंढ रहे हैं, वो भूले नहीं है पुरानी दुश्मनी को, इसलिए जैसे ही हम उनकी पीठ पर पैर रखेंगे, छलांग मारेंगे, मगरमच्छ डुबकी मारेगा और खा जाएगा।
तो प्रभु फिर आपके साथ कौन लड़ेगा जब हम सबको मगरमच्छ खा जाएंगे? तो भगवान ने कहा सुग्रीव यार तुम टेस्ट बहुत करते हो। अच्छा आप जानते हैं ना, जब भगवान से हनुमान जी ने दोस्ती करवाने के प्रस्ताव रखा तो सुग्रीव ने कहा पहले टेस्ट करूंगा। हनुमान जी की बात पे भी भरोसा नहीं किया उसने। भगवान ने कहा भाई क्या टेस्ट लेगा? बोले जी मेरे बड़े भाई साहब ने, बाली जी ने इस दैत्य को मारा था, दुंदुबी को, उसका ये ढांचा पड़ा है, अस्थि पंजर पड़ा है, इसको हिला के दिखाओ। भगवान ने एक लात मारी तो पता नहीं कितनी लंबी किक थी, वो स्टेडियम पार गया, मिला ही नहीं, कहां गया। सुग्रीव ने कहा ये तो अच्छी बात है आपने उसे हटा दिया, लेकिन हो सकता है सूख के वो हल्का हो गया हो, इन सात पेड़ों को गिरा के दिखाओ। भगवान ने एक बाण से सात पेड़ गिरा दिए। तब सुग्रीव ने भगवान से दोस्ती की। सुग्रीव भी हमारा ही भाई है, जैसे हम संसार के लोग चमत्कार को ही नमस्कार करते हैं, ऐसे सुग्रीव भी करता है। तो भगवान ने कहा सुग्रीव तुम टेस्ट कर लो। देखो दुनिया में सबसे ज्यादा अपने प्राण प्यारे होते हैं, इनके प्राणों पर हमला करो, अगर ये मेरे भक्त हैं तो नहीं हटेंगे, और अगर ये भक्त नहीं है तो डुबकी मार देंगे, करो हमला। तो बहुत पैने पैने पत्थर, नुकीले पत्थर उठाकर बानरों ने फेंक फेंक कर मारे। वो जो जीव जंतु थे उनके शरीर उधड़ गए, उनके घाव हो गए, उनके रक्त बहने लगे, लेकिन एक भी जीव जंतु ने डुबकी नहीं मारी। भाई साहब, प्रभु ही बिलो कहीं टरही न टारे। टालने की कोशिश की गई लेकिन टले नहीं। जैसे उन्नीस सौ नब्बे में गोली चल रही थी और कार सेवक ढांचे के गुंबद पर जय श्री राम के नारे लगा रहे थे। ये ये कौन लोग थे? दुनिया इन्हें पागल कहेगी, लेकिन उन्हीं पागलों से तो आज ये सब हुआ है। वो प्राणों की परवाह नहीं करते। प्रभु ही बिलो कहीं टरही न टारे, मन हर्षित तन भय सुखारे, और मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु सो दशरथ अजिर
बिहारी।
एक भी जीव जंतु नहीं टला। भगवान ने कहा देखो सुग्रीव, भरोसा हो गया। तब जानते पूरी सेना किस पर पार हुई? उस वाले पुल पर पार नहीं हुई जो सुग्रीव ने बनवाया। अपर जल चरण ऊपर चढ़ चढ़ पार ही जाही। जीव जंतुओं की पीठ पर पैर रखते हुए पूरी सेना पार गई। बल सियावर रामचंद्र की। इसलिए विश्वामित्र जी ने कहा केवल पृथ्वी के लोगों को प्रिय नहीं है, राक्षसों को भी प्रिय है, जीव जंतुओं को भी प्रिय है, सांपों को भी प्रिय है।
अब आज एक सौ पैंतीस लोग हिंदुस्तान में ऐसे हैं जो अपने को भगवान बोल रहे हैं। उनमें से एक से भी कह के दिखा दो कि भाई तू मगरमच्छ के सामने जाकर दिखा, तो टेस्टिंग हो जाएगी एक मिनट में। भाई अगर आप भगवान हैं तो मगरमच्छ आपको प्रेम करेगा, और अगर आप सामान्य हैं तो फिर वो अपने स्टाइल में आ जाएगा। हुँ? ऐसे भगवान नहीं है। श्री भरत जी जब भगवान को मनाने गए तो बहुत रो रहे थे। कहा प्रभु मेरी मां कितनी जहरीली थी। भगवान ने कहा क्यों बोल रहा है तू, क्या कही मां को ऐसा? नहीं प्रभु वो बहुत जहरीली थी, क्योंकि आपको देखकर तो जहरीले जीव जंतु भी अपना जहर छोड़ देते हैं। भगवान ने कहा तेरे पास क्या प्रमाण है? बोले मैं रास्ते में आ रहा था तो एक सांपिन और एक बिच्छू की पत्नी दोनों मुझे मिली थी। जिन्हीं निरखे मग सांपिन बीछी, जिन्हीं निरखे मग सांपिन,
सापिन मग सापिन बीछी,
तजही विषम विष तामस तीछी।
तजहि विषम विष तामस तीछी।
भरत जी ने कहा जब हम दोनों भाई सेना के साथ साथ आ रहे थे तो हमारे रास्ते में एक बिच्छू की पत्नी और एक नाग की पत्नी आ गई। उन्होंने हमको प्रणाम किया। आपकी कृपा से कुछ ऐसा था कि मेरा उनका संवाद हो रहा था। मैंने पूछा इतनी सेना हमारे साथ है, तुमको डर नहीं लग रहा? उन्होंने कहा नहीं हमको डर नहीं लग रहा, क्योंकि आपसे कई महीने पहले दो राजकुमार बिल्कुल आप जैसे और एक राजकुमारी इसी मार्ग से गुजरे थे, तो हम दोनों सहेलियां उनका दर्शन करने गई थी। क्योंकि पूरे क्षेत्र में हल्ला था कि इतने सुंदर राजकुमार, इतनी सुंदर राजकुमारी, गांव के गांव के लोग हजारों की संख्या में दर्शन करने जा रहे थे। तो बिच्छू की पत्नी ने नागिन से कहा अरे बहन इतने सुंदर जा रहे हैं दर्शन करने, तू नहीं चलेगी? तो नागिन ने कहा हम कैसे जाएंगे, लोग हमको पत्थर मार के मार देंगे, हम तो जहरीले लोग हैं ना, जहरीले जीव जंतु हैं। भैया ए भैया लाला, नागिन आई भैया यहाँ नागिन, हाँ तो उतकू है जाओ, क्या देख रहे हो लाइट? अभी एक भजन गाएंगे तो कर लेना। अभी नागिन बिच्छू आई हुई है, तो थोड़ा बैठ जाओ। हमारे गण जिन्हीं निरखी मग सांपिन भी,
मग सापिन बीछी विषम विष तामस तीछी।
तजही विषम विष तामस तीछी। मंगल।
भवन अमंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजिर बिहारी।
श्री भरत जी ने कहा कि नागिन ने जब बिच्छू की पत्नी को कहा कि हमें लोग मार देंगे, तो उसने कहा नहीं, क्यों मारेंगे, इसीलिए तो मारेंगे कि हमारे पास जहरीला डंक है, तेरे पास जहरीले दांत हैं। बहन, वो साक्षात भगवान है, उनका दर्शन करने के लिए छोड़ दो जहर, मैं अपना डंक तोड़ देती हूं, तू अपने दांत तोड़ दे, और हम लोगों से कह देंगे कि अब ना मेरे पास जहरीला डंक है, ना मेरे पास जहरीले दांत हैं। अब भाई साहब आप जानते हैं अपना दांत तोड़ना, अपना डंक तोड़ना कितना कठिन होता है। बिच्छू की पत्नी ने पत्थर पर पटक पटक कर अपना डंक तोड़ दिया और नागिन ने अपने फन को अपने पत्थर पे मार मार के अपना जहरीला दांत तोड़ दिया। तब उन्होंने कहा हमने भगवान का दर्शन किया भरत जी, आज हम आपका दर्शन कर रहे हैं, क्योंकि आपको देखने को भी पूरा क्षेत्र उमड़ रहा है। तो भरत जी चूंकि इस घटना को देखकर आए, इसलिए उन्होंने भगवान से कहा कि जिनको देखकर जहरीले जीव जंतु भी जहर छोड़ देते हैं, मेरी मां में कितना जहर था प्रभु, जो आपको देखकर भी वो जहर नहीं छोड़ पाई। तो ये ये भगवान है। इसलिए विश्वामित्र ने कहा ये सबको प्रिय है, ए प्रिय सब ही जहां लगी प्राणी। जनक जी को भरोसा हो गया ये भगवान है। देखिए ज्ञानी की भाषा को ज्ञानी समझ लेता है। जनक जी समझ गए भगवान है। तो भगवान कहां रुकेंगे? भगवान वहां रुकेंगे जहां भक्ति देवी का भवन होगा। तो भक्ति देवी माने जानकी जी। तो जिस भवन में जानकी जी रहती थी, श्री राम को लक्ष्मण जी के साथ, गुरु विश्वामित्र जी के साथ जानकी जी के भवन में रुकवाया गया। और जानकी जी को राजा जनक ने अपने फ्लैट में बुला लिया, बेटी तुम यहां आ जाओ। राजा जनक की एक विशेषता है कि जितने उनके आई ए एस हैं, जितने उनके I P S हैं, जितने उनके कमांडर्स हैं, सबके फ्लैट एक जैसे हैं। जैसे राजा का भवन है वैसे सबके भवन है। ये सच्चा लोकतंत्र है। हम लोग इंग्लैंड से सीख रहे हैं अपर हाउस लोअर हाउस बनाना, हम अपने देश के सिस्टम से नहीं सीखते। सूर सचिव सेनप बहुतेरे, नृप ग्रह सरेस सदन सब के रे, मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु सुदश।
दशरथ अजिर बिहारी।
राजा जनक को सुनना बहुत आसान है, राजा जनक बनना बहुत कठिन है। क्योंकि राजा जनक जैसे महल में रहते हैं वैसे में ही उनके सारे मंत्री, सारे सेक्रेटरी, सारे एस पी, सारे डी एम सब एक जैसे। अभी अंग्रेजों ने क्या सिस्टम बनाया, डी एम की कोठी सौ बीघे में होगी। उत्तर प्रदेश के जितने अंग्रेजों के जमाने के जिले हैं, जैसे अलीगढ़ है, सब डी एम्स की कोठी सौ सौ बीघे में है।
तो वो एक सेवक और स्वामी वाला जो भाव होता है, लेकिन राजा जनक के यहां वो भाव नहीं है। इसलिए उन्होंने जानकी जी को अपने भवन में बुलाकर जानकी जी के भवन में भगवान को टिकवाया। जानकी जी के भवन का क्या नाम है? मेरे साथ दोहराएंगे, बोलिए सुंदर सदन। सिय निवास सुंदर सदन, शोभा किमि कही जात। सुंदर सदन कैसा है? सुंदर सदन की एक बहुत बड़ी क्वालिटी, बहुत बड़ी खूबसूरती यह है कि वो हर काल में सुख प्रदान करता है। आज पांचवें दिन की कथा है। मेरा सभी भक्तों से यहां निवेदन है कि आज तक की कथा में कोई भी सूत्र आपको याद ना रहा हो, आप बिल्कुल चिंता ना करें। इस वाले सूत्र को आज आप अपनी गांठ में बांध लें, इस सूत्र को अपने हृदय में धारण कर लें और अपने मन को सुंदर सदन बनाने का संकल्प लें। सुंदर सदन कैसा होता है ये जरा मेरे साथ दोहराएं सभी लोग, हम लोग साथ में गाएंगे, आपको दोहराना है। सुंदर सदन सुखद सब काला, तहां बास ले दीन भुआला। सुंदर सदन सुखद सब काला, वहां वास दिया राजा साहब ने। थोड़ा एक मिनट के लिए बहुत गंभीरता से सुने। काल एक जैसा नहीं होता। एक काल वो होता है जब आप अपने सामने किसी को समझते नहीं हैं, आपकी नई नई मूछें निकल रही होती हैं, आप सत्रह अठारह साल के होते हैं, आप सोचते हैं मैं ही सबसे ज्यादा जानता हूं, मैं सबसे, आप में ताकत होती है। एक काल वो होता है फिर जब आपके ऊपर जिम्मेदारियां आ जाती हैं घर की, आप गृहस्थ हो जाते हैं। एक काल वो होता है जब माता पिता बूढ़े हो चुके होते हैं, आप ही परिवार के मुख्तार हो जाते हैं, आप ही परिवार के सर्वे सर्वा हो जाते हैं। एक चालीस पैंतालीस साल की आयु वाला जो समय होता है। फिर एक काल वो होता है जब आप चारपाई पर खांस रहे होते हैं और कई बार पुकारने पर आपका पौत्र भी आपको एक गिलास पानी देने में नखरे दिखाता है। काल तो एक जैसा नहीं होता, काल बदलते हैं। कभी काल ऐसा होता है कि आपकी जय जयकार हो रही होती है, कभी काल ऐसा होता है कि आपकी हाहाकार हो रही होती है। कभी जय का, कभी पराजय का, कभी लाभ का, कभी हानि का, कभी मान का, कभी अपमान का, काल बदलता है। कभी जाड़े का, कभी गर्मी का, कभी बरसात का। लेकिन सुंदर सदन वो है जो हर काल में व्यक्ति सुखी रहता है। वो कौन हो सकता है? देखिए, परिस्थिति बदलती है लेकिन मनस्थिति जिसकी अच्छी है, मन, इसलिए अटल जी की एक बहुत प्रसिद्ध कविता है, कभी आप गूगल पे सुनिएगा, कविता का शीर्षक है पहचान। उन्होंने कहा रथ पर हो या पथ पर, इससे फर्क नहीं पड़ता। फर्क इससे पड़ता है कि जहां आप हो आपका धरातल क्या है। मनुष्य की पहचान उसके पद उसके धन से नहीं, उसके मन से होती है। और मन की फकीरी पर कुबेर की संपदा भी रोती है। बहुत सुंदर कविता है अटल जी की पहचान। तो परिस्थिति बदलेगी, शरीर की स्थिति बदलेगी, लेकिन अगर आपकी मन की स्थिति अच्छी है तो हर परिस्थिति में आप गाएंगे, जाहि विधि राखे राम ताहि विधि रहिए, सीताराम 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 कहिए।
ताही विधि रही सीताराम
जाहि विधि
राखे राम ताही विधि रहिए, सीताराम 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 कहिए।
सुंदर सदन सुखद सब काला, तहां बास ले दीन भुआला। सुंदर सदन
सदन सुखद सब काला,
तहां बास ले।
दीन भुआला।
हर काल में जो सुख प्रदान करता है वो सुंदर सदन है। तो ये मन की फकीरी जो अटल जी ने शब्द प्रयोग किया, ये मन की फकीरी क्या है? फकीरी का मतलब क्या केवल फटे कपड़े पहन लेना है या भगवा पहन लेना है या सफेद पहन लेना है, ऐसा तो नहीं है। फकीरी के बारे में एक शायर ने कहा कि न मांझी न रहबर न हक में हवाएं, न मांझी न रहबर न हक में हवाएं। माता जी बैठ जाओ, तूफान आए रहो अभी। न मांझी न रहबर न हक में हवाएं, है टूटी भी किश्ती ये कैसा सफर है। और फकीरी का अपना अलग ही मजा है, न पाने की चिंता न खोने का डर है। न मांझी न रहबर न हक में हवाएं, है टूटी भी किश्ती ये कैसा सफर है। और फकीरी का अपना अलग ही मजा है, न पाने की चिंता न खोने का डर है। तो इसलिए फकीरों के बारे में ये फकीरी मन से होती है। वाह वाह रे मौज फकीरा दी वाह वाह रे,
बाबा रे मौज फकीरा दी बाबा रे,
वाह वाह रे मौज फकीरा दी वाह वाह रे,
बाबा रे मौज फकीरा दी बाबा रे,
कभी तो ओढ़े शाल दुशाला,
कभी तोड़े साल दुशाला,
कभी तो पहने पचास किलो की माला,
कभी तो पहने पचास की माला,
कभी तो ओढ़े शाल दुशाला,
कभी तोड़े साल दुशाला,
कभी गुदड़ी फटिया लीरा दी वाह वाह रे,
कभी गुदड़ी फटियां लीरा दी बाबा रे,
ए वाह वाह रे मौज फकीरा दी वाह वाह रे।
बाबा रे मौज फकीरा दी बाबा रे।
ए कभी तो सोवे राजमहल में,
कभी तो सोवे राजमहल में,
हाँ कभी तो सोवे राजमहल में,
कभी तो सोवे राजमहल में,
कभी सोवे गली अहीरा दी वाह वाह रे,
कभी सोवे गली अहीरा दी बाबा रे,
ए वाह वाह रे मौज फकीरा दी वाह वाह रे।
बाबा रे मौज फकीरा दी बाबा रे।
कभी तो चाहे चना चबेना,
कभी तो चाहे चना चबेना,
ए कभी तो चाहे चना चबेना,
कभी तो चाहे चना चबेना,
कभी लपटा लेवे खीरा दी वाह वाह रे,
कभी लपटा लेवे खीरा दी बाबा रे,
कभी लड्डू कचौड़ी खीरा दी वाह वाह रे,
कभी लड्डू कचौड़ी खीरा दी बाबा रे,
ए वाह वाह रे मौज फकीरा दी वाह वाह रे,
बाबा रे मौज फकीरा दी बाबा रे,
ए वाह वाह रे मौज फकीरा दी वाह वाह रे।
बाबा रे मौज फकीरा दी बाबा रे।
एक बड़े महापुरुष के साथ रहने का मुझे सौभाग्य मिला। एक बड़ी संस्था का वो काम देखते थे, वनवासी कल्याणाश्रम, माननीय तिलक राज जी। पूरे जीवन ब्रह्मचारी रहे, अंग्रेजों के ज़माने के double M A L L B. तो जब उच्चारण करते थे तो लोगों को लगता था तिलक राज की जगह तिलक राम बोल रहे हैं। पहाड़ों में काम करने गए तो पहाड़ों में जो राम शब्द है पीछे, वो सफाई कर्मचारी जो होते हैं वो लगाते हैं अपने पीछे। तो एक बड़े कार्यकर्ता के घर रुकने गए, उनकी वो घर पे नहीं थे, मंत्री थे उस समय वहाँ, शोभन सिंह जीना जी, आपने नाम सुना होगा बाबू जी, उत्तराखंड के उत्तर प्रदेश सरकार में एक बड़े मंत्री रहे गोविंद बल्लभ पंत जी के साथ।
तो शोभन सिंह जीना जी उनको बहुत आदर करते थे, तो उन्होंने कहा कभी घर आइए, तो उनके घर गए तो रात में आवाज लगाई, जीना जी। तो जीना जी घर पर नहीं थे, उनकी माता जी थी। कौन है? उन्होंने कहा तिलक राज। तो उन माता जी ने समझा तिलक राम, उन्होंने समझा कोई वैसा निम्न वर्ण का व्यक्ति आया है। तो कहा वहीं सो जाओ नीचे। जो गौशाला थी उनकी, तो गौशाला में धान का पुआल बिछा हुआ था, वहीं सो गए रात को। ये नहीं कहा कि मैं उनका मित्र हूं या कुछ हूं, इतने सीधे सरल। तो ऐसे जो सरल लोग हैं, ऐसे जो साधु स्वभाव के लोग हैं, जिनको किसी परिस्थिति से कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसे लोगों ने फिर दूसरे लोगों के लिए राजपथ तैयार किए हैं, स्वयं कांटों के मार्ग पर चलकर। मैं आपको निवेदन कर दूं कि ये जानकी जी के भवन के बारे में सुंदर सदन बोला गया है। जरा जानकी जी के जीवन को देखिए। जब वो पिताजी के घर में रहती थी अपने मायके में, तो उनके पैरों के नीचे पांच मन कमल का पराग बिछाया जाता था। इतने कोमल उनके श्री चरण थे, यानी वो जमीन पर सीधे पैर नहीं रखती थी, उनके पैर के नीचे आगे पुष्प बिछाए जाते थे, कमल का पराग बिछाया जाता था। और जब वो ससुराल में आई तो उनको कितने लाड़ में रखा। कौशल्या मां ने कहा कि सीयन अधीन पग अवन कठोरा, पलंग पीठ तज गोद हिंडोरा। मैंने सीता को हमेशा गोदी में रखा, झूले पे रखा, पलंग पे रखा, मैंने कभी उनका पैर जमीन पे नहीं पड़ने दिया। लेकिन जब वनवास हुआ तो बारह साल चित्रकूट में खाने को रोटी नहीं थी, कंदमूल फल खाए, जमीन पर चटाई पर सोई, नंगे पैर चले। भगवान की आंखों में आंसू आ जाते थे। सीता जी जब चल के जब चल रही थी चित्रकूट की ओर तो बार बार पूछती थी, अब कितनी दूर चलना है नाथ? तो भगवान उनके पैरों की ओर देखते थे कि इनके पैरों में छाले पड़ रहे हैं, कोमल चरण है। फिर थोड़ी देर आराम करते थे, फिर चलती थी, फिर पूछती थी अभी कितनी दूर चलना है नाथ? लेकिन कभी शिकायत नहीं। और पंचवटी में रही तो जब आ, माताजी मायके में रही तो उनके घर का नाम सुंदर सदन हुआ। जब माताजी ससुराल में रही तो पूरी अयोध्या सुंदर हो गई, शुचि अमोल सुंदर सब भांति। और जब माताजी चित्रकूट पर रही तो बैठे फटिकशिला पर सुंदर, सुंदर शब्द उनके साथ चल रहा है। जब पंचवटी गई तो पंचवटी इतनी सुंदर हो गई उनके जाने से कि वहां सुपर्णखा पिकनिक मनाने आ गई। और जब रावण हरण करके ले गया तो गोस्वामी जी ने पूरे कांड का नाम ही सुंदरकांड कर दिया। यानी मां जहां रहेगी वहीं सुंदर। मां आपके हृदय में रहेगी तो आपका हृदय भी सुंदर सदन हो जाएगा। मां माने भक्ति, भक्ति माने भगवान पर भरोसा।
जो भगवान पर भरोसा करके जीवन जीता है कि मेरे जीवन में जो परिस्थिति आ रही है वो मेरे अनुसार नहीं आ रही, जो मेरे बारे में लिखा गया है, जो मेरा विधान बना है, जो मेरा प्रारब्ध है, उसके अनुसार आ रही है, वो फिर कभी दुखी नहीं होता, वो फिर हर परिस्थिति में मुस्कुराता है। होई है सोई जो राम रचि
जो खा
को कर तरक
बड़ा वही साखा।
जाहि विधि
राखे राम ताहि विधि रही,
सीताराम सीताराम
सीताराम कहिए।
प्रसन्नाननम नील
कंठम दयालम कुंडलम भ्रू सुनेत्रम विशालम।
चलत इसलिए भगवान शंकर विष भी पीते हैं तो मुस्कुरा कर पीते हैं, क्योंकि उन्हें पता है आ रहा है तो भगवान की इच्छा है, भगवान की इच्छा में क्यों अपनी टांग अड़ाना, विष भी आ रहा है तो ठीक है, मुस्कुरा के पियो। तो मैं निवेदन करूंगा कि ये चौपाई अपने मन में रख के ले जाइए, इसको कभी मत भूलिए। सुंदर सदन सुखद सब काला, हर काल में आपका मन सुंदर हो, क्योंकि परिस्थिति एक जैसी नहीं रहेगी। यहां भगवान रुके हैं, दोपहर का भोजन किया, शाम के चार बजे भगवान ने कहा नाथ लखनपुर देखन चहे।
देखन चाही
जनकपुर के सेंटर पॉइंट के बारे में बहुत सुना है लक्ष्मण जी ने, तो इसलिए वो जरा शहर घूमना चाहते हैं, वहां टीकाराम मंदिर भी है उसको भी देखना चाहते हैं। तो ऐसे भगवान ने गुरु जी के सामने एक भूमिका बनाई। ये मर्यादा पुरुषोत्तम है, बिना पूछे नहीं जाते, गुरु जी के साथ हैं तो जिनके साथ हैं उनकी पूरी मर्यादा का पालन। गुरु जी से पूछा लखन को नगर दिखा लाऊं? गुरु जी ने कहा राम आप नगर देखना नहीं चाहते, नगर आपको देखना चाहता है। क्योंकि जब से नगर में बात फैली है कि दो राजकुमार ऐसे आए जिनको देखकर राजा जनक बावड़े हो गए, तब से पूरा जनकपुर आपको देखना चाहता है। तो करो सफल सबके नयन सुंदर बदन दिखाए, जाओ सबके नेत्रों को सफल करके आओ। तो देखन नगर भूप सुत आए, समाचार पुरवासिन तो धाये धाम काम सब त्यागी, मनहु रंक निधि लूटन लागी।
पुरभासिन पाए, सब त्याग लूटन लागी।
जैसे ही लोगों को खबर मिली, लोग दो चीज छोड़कर दौड़े, अपना घर छोड़कर दौड़े और अपने काम छोड़कर दौड़े। अब आप जितने लोग आ रहे हैं काम छोड़कर आ रहे हैं कि नहीं? मुझे माताओं के बारे में तो पता है कि इनको इस समय सिर से ऊपर काम है। आपके घर में गुजियां बन गई कि नहीं?
अब रोज कथा सुनोगी तो गुजिया कैसे बनाओगी, लेकिन फिर भी आप आ रही हैं, इसका मतलब है आप कितनी मेहनत कर रही होंगी। कुछ काम सुबह निपटाने, कुछ काम कथा के बाद निपटाने, बीच में कथा के लिए भी चार घंटे का एडजस्टमेंट करना। अगर आप सोचें कि पहले काम निपटाएं तब कथा सुने तो कभी नहीं सुन पाएंगे, क्योंकि गृह कार्य नाना जंजाला, घर के काम तो कभी खत्म होते ही नहीं। और होली पर तो बहुत काम, कितनी मिठाइयां, कितनी चीजें, कांजी का पानी, ये वो सब तमाम चीज बनती है। और यहाँ बड़े बड़े काम वाले लोग आ रहे हैं। मैं कई लोगों को बहुत व्यक्तिगत जानता हूं, अपने बहुत जरूरी जरूरी काम छोड़कर। अब देखिए मनीष जी का कितना मार्च चल रही है, आप सोचिए मार्च में कोई सी ए इतना समय निकाले, कितनी बड़ी बात है। लेकिन जिनको भगवान से मिलना है उनको तो भाई साहब ये दो शर्त पूरी करनी पड़ती है, घर भी छोड़ना, काम भी छोड़ना, नहीं तो नहीं कर सकते आप। तो जनकपुर के लोग दौड़े, पूरे मार्केट में जाम लग गया, इतनी भारी भीड़। लक्ष्मण जी ने कहा प्रभु यहां तो बहुत जाम लग गया, थोड़ा कहीं कोरोना वोरोना का चक्कर ना हो, थोड़ा आइसोलेट हो जाएं, थोड़ा अलग चलें जहां भीड़ ना हो। तो भगवान लक्ष्मण जी को लेकर एक गली में प्रवेश किए। अब गली में जनकपुर की जितनी बहुएं थीं वो सब अपनी अपनी बालकनीज पर आ गई। मैंने आपको पहले ही कहा कि जनकपुर के जितने नर हैं, नारियां हैं, युवक हैं, वृद्ध हैं, बालक हैं, सब संत हैं, सब बड़े ज्ञानी हैं। अभी जो बहुएं हैं, युवतियां हैं, ये भी दर्शन करना चाहती हैं। अब भगवान नीचे जा रहे हैं और वो ऊपर बालकनी में खड़ी हैं। अच्छा, बिना सास की आज्ञा के बाहर तो नहीं आ सकती। अच्छा, आजकल तो सास बहुत स्वीट हो गई हैं, जब से सीरियल चला के सास भी कभी बहू थी, लेकिन पहले वाली सास, वो भी ब्रज की सास। एक जगह मैंने पूछा सास माने क्या, तो एक बहू बोली जी मैं बताऊं। मैंने कहा बता। बोले जिसे देखकर बहू की ऊपर की सांस ऊपर, नीचे की सांस नीचे। तो अब वो सास तो चली गई मार्केट में दर्शन करने, अब बहू बेचारी कैसे जाए, तो घर के बाहर नहीं आ सकती, तो वो अपनी बालकनीज में खड़ी है। जुबतिन भवन झरोखन लागी। अब भगवान जा रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि वो नीचे देखकर चल रहे हैं और ये नीचे आ नहीं सकती और वो ऊपर नजर उठाएंगे नहीं। हां, उनकी जगह अगर हमारे कन्हैया होते तो नो प्रॉब्लम, वो तो ऊपर नैन मटक्का कर जाते और कहते कि होरी में आई हूं। लेकिन अभी राम जी हैं, मर्यादा पुरुषोत्तम है। तो एक सखी ने दूसरी सखी से कहा कि देखो ये रघुवंशी हैं, रघुवंशी पराई नारी की ओर नहीं देखते।
इन्हें अगर यह भरोसा हो जाए कि हम इनकी बुआजी लगती हैं तब ये हमारी ओर देख सकते हैं। तो बुआ जी के भरोसा कैसे होगा? तो उसने कहा इनके पिताजी का नाम लेते हैं। भाई परदेश में, अब जनकपुर से अयोध्या पाँच सौ किलोमीटर दूर है, यहां से पाँच सौ किलोमीटर दूर के शहर में कोई आपके कंधे पे हाथ रखे कहे भाई साहब अलीगढ़ में आप, जैसे सिद्धार्थ जी को कोई कहे कि आप श्री हरिप्रकाश जी के पुत्र हैं, कोई जाके आगरा में कहे या कोई लखनऊ में इन्हें कहे, तो इन्हें भरोसा हो जाएगा कि भाई अपने ही हैं, ये कोई अपने हैं, हम अपने पिताजी को जानते हैं, सबको जानते हैं। तो सखियों ने भरोसा दिलाने के लिए राम जी के पिताजी का नाम लिया। ए दो दशरथ के ढोटा बाल मरालिन
की कल जोटा।
जैसे ही उसने कहा लक्ष्मण जी उछल गए, भैया। भगवान ने कहा सुन रहा हूं, जोश में मत आ, भैया बुआ जी हैं। भगवान ने कहा चिंता मत कर बेटा, हमारे पिताजी को यही नहीं जानती, सारा संसार जानता है, वो चक्रवर्ती सम्राट है, सीधा चल। सखियों ने कहा ये पिताजी के नाम से नहीं देखे। फिर दूसरी सखी ने कहा गुरुजी के नाम से देखेंगे। पिताजी को तो सब जानते हैं, सबके पिताजी को, लेकिन किसका गुरु कौन है ये तो कोई नहीं जानता, तो गुरुजी का नाम लो। अगली सखी बोली मुनि कौशिक मख के रखवारे, जिन रन अजेर निशाचर मारे, मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु
मख दशरथ अजिर बिहारी।
मुनि कौशिक मख के रखवारे। मुनि कौशिक
कौशिक मख के रखवारे।
मुनि कौशिक मुनि कहते हैं विश्वामित्र जी को। विश्वामित्र के यज्ञों की रक्षा करने वाले, राक्षसों का वध करने वाले। लक्ष्मण जी ने कहा भैया गुरुजी को भी जानती है। भगवान ने कहा जब हमने राक्षस मारे थे लक्ष्मण, तो एक महीने तक सारे पेपर्स में ब्रेकिंग न्यूज छपी थी। इतनी तो कोरोना भी नहीं छपा जितनी हमारी न्यूज छपी। जब हमने ताड़का मारी, मारीच मारा, सुबाहु मारा, यज्ञ की रक्षा की, जब हमने अहिल्या का उद्धार किया, हम ही तो छप रहे थे, सारे मीडिया में हम ही चल रहे थे। इसलिए ऊपर मत देखना, अभी सीधे चलो। वो सखी बोली कि ये पीछे वाला तो सीधा है, आगे वाला टेढ़ा है, ये नहीं देखने दे रहा, कैसे फिर होगा? बोले मौसी बन जाओ।
मां का नाम लो, चूंकि मां का नाम तो कोई नहीं जानता भाई साहब। अब आजकल तो खैर कार्ड पर माताजी का भी नाम छपता है, पिताजी का भी नाम छपता है। बच्चे की शादी होती है तो श्रीमती ये, श्री ये, इनके पुत्र। अब से दस बीस साल पहले केवल पिताजी का ही छपता था, क्योंकि पिताजी का बेटा है तो माताजी का तो होगा ही, उसमें उसमें अलग से नाम छापने की उतनी आवश्यकता नहीं समझी जाती थी। लेकिन यूरोप से ये पद्धति आई, क्योंकि यूरोप में जब तक बच्चा शादी योग्य होता है तब तक कई उसके पिता बदल जाते हैं, कई माता बदल जाती हैं, तो मेंशन करना पड़ता है कि कौन से वाले पिताजी का है, कौन सी वाली माताजी का है। अब माताओं को हमारे यहाँ पहले जमाने में, यहाँ जितनी बुजुर्ग माताएं बैठी हैं उनको पता है कि मायके के नाम से बुलाते थे। ये कौन सी बहू है? ये जेवर वारी है, ये जट्टारी वारी है, ये अतलौरी वारी है, ऐसे ही तो होता था। अब दशरथ जी की रानियों के जो नाम है वो मायके से हैं। कौशल देश की राजकुमारी, कौशल देश आजकल छत्तीसगढ़ को कहते हैं, मध्य प्रदेश को कहते हैं, जबलपुर वाले इलाके को, महाकौशल एक्सप्रेस वहीं को चलती है, तो वहां की राजकुमारी कौशल्या, कैकेय देश की राजकुमारी कैकेयी, सौमित्र देश की राजकुमारी सुमित्रा। तो उन्होंने कहा मां का नाम लो। तो पहली सखी बोली, ये जो आगे आगे जा रहे हैं, श्याम गात कल कंज बिलोचन, जो मारीच सुभुज मदमोचन, कौशल्या सुत सो सुख खानी, नाम राम धनुषायक पानी।
धनुषायक पानी।
ये जो सामले सामले कमल नयन जा रहे हैं, इनकी मां का नाम कौशल्या है। लक्ष्मण जी ने कहा अब तो मान जाओ, बुआ जी हैं, अब मौसी जी हैं। भगवान ने कहा हमारी मां चक्रवर्ती पटरानी है, दुनिया जानती है, सीधा चल। सखियों ने कहा अब लगता है कि हमसे कोई टेक्निकल मिस्टेक हो रही है, तो इतना प्रयास करने पर भी ये हमको अपना मानने को राजी नहीं है। तो एक ज्ञानी सखी ने कहा कि देखो, भगवान सीधे कृपा नहीं करते जब तक बीच में कोई आचार्य, कोई संत, कोई गुरु ना हो। हमने किसी गुरु को तो प्रणाम किया नहीं, किसी संत को प्रणाम नहीं किया, किसी आचार्य को प्रणाम नहीं किया। बोले अब आचार्य कहां से लाए यहाँ? बोले पीछे चल तो रहे। लक्ष्मण जी जो हैं ये तीनों लोकों के आचार्य हैं। ये किनकी जोड़ी है? ये नर और नारायण की जोड़ी है। इसलिए लक्ष्मण जी को प्रणाम करो, गुरु को प्रणाम हो जाएगा। मैं आपसे निवेदन करूंगा कि जब आप बद्रीनाथ दर्शन करने जाते हैं तो बद्रीनाथ का जो पर्वत है वो नर और नारायण का पर्वत है। जहां बसड्डा है, धर्मशालाएं हैं, वो नर पर्वत है, और अलकनंदा नदी बीच में है, और इस पार जहां मंदिर है बद्रीनाथ का वो नारायण पर्वत है।
तो नर पर्वत पर शेषनाग महाराज का भी मंदिर है लक्ष्मण जी का, जिसको आजकल आप हेमकुंड साहिब कहते हैं, वो लक्ष्मण मंदिर है। श्री गुरु गोविंद सिंह जी महाराज सिखों के जो दशम गुरु हैं वो रघुवंशी क्षत्रिय हैं। उन्होंने अपने प्रवचन में एक जगह कहा कि पूर्व जन्म में मैंने वहां पर तप किया जहां लक्ष्मण जी का मंदिर है, जहां इतना बड़ा सरोवर है, चारों ओर बर्फ की चोटियां हैं। तब एक सिख मेजर ने कई साल तक छुट्टियां लेकर और उस स्थान की खोज की। लेकिन हमारे यहां तो वो मंदिर लाखों साल से है, उसकी पूजा होती है। जब आप हेमकुंड साहिब की यात्रा करेंगे गोविंद घाट से, बद्रीनाथ से पहले से, तो बीच में जो नदी पड़ती है उसका नाम भी लक्ष्मण गंगा है। तो जब आप नारायण का दर्शन करने जाइए तो नर जी का भी दर्शन करिए, अर्थात लक्ष्मण जी का भी दर्शन करिए। वो तीनों लोगों के जीवों के आचार्य हैं, इसलिए सखियों ने उनको प्रणाम किया। तो एक बार सब लोग लक्ष्मण जी को प्रणाम कर लें, जरूर गाएं इन चौपाइयों को, क्योंकि जो काल सर्प दोष होता है कुंडली में, काल सर्प दोष कहते हैं जब राहु केतु ग्रह आपके ऊपर हावी हो जाएं, तो लक्ष्मण जी की कृपा अगर हो जाए तो सब राहु केतु खत्म हो जाते हैं। सर्प आपका क्या करेगा जब दुनिया का सबसे बड़ा शेषनाग आपके ऊपर कृपा करेगा, तो बाकी सर्प तो वैसे ही भाग जाएंगे। हैं? गौर शरीर वेश बर काछे, गाइए।
गौर शरीर वेश बर काछे,
अभी सब नहीं गा रहे हैं, जो नहीं गा रहे हैं वो ए कर दीजिए, आ कर दीजिए, कुछ भी करेंगे तो लक्ष्मण जी को लगेगा गा रहे हैं। कर सर चाप राम के पाछे,
कर सर चाप राम के पाछे।
लक्ष्मण नाम राम लघु भ्राता,
लक्ष्मण नाम राम लघु भ्राता,
सुन सखितासु सुमित्रा माता,
सुन सखितासु सुमित्रा माता।
सुन सखितासु सुमित्रा माता।
सुन सखितासु सुमित्रा माता।
बोलिए लक्ष्मण जी महाराज की। जैसे ही लक्ष्मण जी को प्रणाम हुआ, उन्होंने कहा भैया अब तो भरोसा करिए, तो मेरी माता जी को भी जानती हैं, आपकी भी मौसी है, मेरी भी मौसी है, अब तो दर्शन दीजिए। मेरी मां चक्रवर्ती पटरानी नहीं है, उन्हें तो सब नहीं जानते। तब भगवान ने अपना मुखमंडल ऊपर उठाया और जैसे ही मुख ऊपर उठाया, सारी सखियों ने पुष्पों की वर्षा की।
बोलो लखन सिया रामचंद्र की जय। हिय हर सही बर सही सुमन, सुमुखी सुलोचनी वृंद। जाहि जहां जह बंधु दो, तह तह परमानंद। तो सबको परमानंद प्रदान करते हुए, सबके चित्त को चुराते हुए, सबके हृदय को लेते हुए भगवान अब वापस आए हैं गुरुजी के पास। भगवान जनकपुर की गलियों में तो हो आए, लेकिन आप लोग जिन भी गलियों से आए हैं अलीगढ़ में, अपने नगर से, आप सब अपनी गली में, अपने घर में भगवान को बुलाइए, उनसे कहिए प्रभु हमारी गली में भी आपका स्वागत है। और एक बार भगवान का स्वागत जरा जोरदार खड़े होकर एक भजन से ताली बजाकर भाव से सब लोग। राम आए जनकपुर की गलियन में, राम
आए जनकपुर की गलियन में,
राम आए जनकपुर की गलियन में, राम
आए जनकपुर की गलियन में।
फूल खिलने लगे बाग बगियन में, फूल खिलने
लगे बाग बगियन में।
राम आए जनकपुर की गलियन में,
राम आए जनकपुर की गलियन में।
फूल खिलने लगे बाग बगियन में,
फूल खिलने लगे बाग बगियन में।
राम आए जनकपुर की गलियन में,
राम आए जनकपुर की गलियन में।
जय हो जय हो। तन के गोरे सुमित्रा के सुख धाम है,
तन के गोरे सुमित्रा के सुख धाम है,
तन के गोरे सुमित्रा के सुख धाम है,
तन के गोरे सुमित्रा के सुख धाम है।
माँ कौशल्या के लाला श्री राम है,
माँ कौशल्या के लाला श्री राम है।
चर्चा होने लगी आज सखियन में,
चर्चा होने लगी आज सखियन में।
राम आए जनकपुर की गलियन में, राम आए जनकपुर की
गलियन में।
फूल खिलने लगे बाग बगियन में,
फूल खिलने लगे बाग बगियन में।
राम आए जनकपुर की गलियन में,
राम आए जनकपुर की गलियन में।
जय हो। ढोल लगाए करो।
जय हो। सभी गावें और सभी ताली बजावें, भाव से अपने हृदय में स्वागत करें भगवान का। नारियां सब झरोखों से तकने लगी,
नारियां सब झरोखों से तकने लगी,
रूप अनुपम प्रभु का निरखने लगी। रूप
अनुपम प्रभु का निरखने लगी।
सांवरी छवि समाई है अखियन में,
सांवरी छवि समाई है अखियन में।
राम आए जनकपुर की गलियन में, जनकपुर
राम आए की गलियन में।
फूल खिलने लगे बाग बगियन में,
फूल खिलने लगे बाग बगियन में।
राम आए जनकपुर की गलियन में,
राम आए जनकपुर की गलियन में।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे,
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे,
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे,
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
बैठो राम बैठो राम कृष्ण कृष्ण हरे हरे,
बैठो राम बैठो राम कृष्ण कृष्ण हरे।
राम आए जनकपुर की गलियन में,
राम आए जनकपुर की गलियन में।
फूल खिलने लगे बाग बगियन में,
फूल खिलने लगे बाग बगियन में।
राम आए जनकपुर की गलियन में,
राम आए जनकपुर की गलियन में।
सबके चित्त को चुराकर लोचन चुक सुखद विश्व चित्त चोरा। गोस्वामी जी ने कहा पूरे विश्व के चित्त को चुराने वाले, ऐसे सबके नेत्रों को आनंद प्रदान करने वाले भगवान सबका चित्त लेकर वापस आए। और सवेरे को गुरुजी की पूजा के लिए चूंकि पुष्प चाहिए, तुलसी दल भी चाहिए, बिलपत्र भी चाहिए, वो लेने के लिए पुष्प वाटिका में आए। अब चलिए पुष्प वाटिका में चल रहे हैं जहां जानकी मैया के साथ भगवान का मिलन होने वाला है। बहुत ही दिव्य वाटिका है।
तो जब पुष्प वाटिका के गेट पर आए भगवान तो वहां माली खड़े थे। माली ने अब तक भगवान को देखा नहीं था। उनकी पत्नी कल शहर में गई थी तो वो भगवान को देखकर आई थी और वो पूरी रात भगवान की ही चर्चा करती रही। तो जब माली ने वो चर्चा सुनकर आए और जब साक्षात देखा तो वो भी इतना भक्त था कि प्रभु का दीवाना हो गया। कहा प्रभु कैसे पधारे? बोले भैया पुष्प लेने हैं। चारों ओर देख रहे थे। चहुं दिश चितई पूछ मालीगन।
पूछ मालेगन
लक्ष्मण जी ने कहा क्या देख रहे हो? कल तो हम कह रहे थे ऊपर देख लो तो इतने नखरे दिखा रहे थे, यहां चारों ओर देख रहे हो। तो भगवान ने कहा ये देख रहे हैं कि कोई माली दिखाई नहीं पड़ रहा, किससे पूछ के तोड़ें। अब देखिए कितने मर्यादा पुरुषोत्तम है। वैसे वी वी I P guest हैं, जिसको राजा ने अपने घर में रोका हो उसको फूल तोड़ने को किसी से पूछने की क्या आवश्यकता है। लेकिन मर्यादा पुरुषोत्तम इतने हैं कि बिना पूछे तोड़ेंगे नहीं। वो चारों ओर इसलिए देख रहे हैं कि किससे पूछूं, कोई दिख नहीं रहा। लोग चारों ओर इसलिए देख देखते हैं कि कोई देख तो नहीं रहा, फटाफट दूसरे के फूल तोड़ लो। अलीगढ़ की बात नहीं कर रहे, यहां कोई नहीं तोड़ रहा, यहां तो ताले बनते हैं, लोग बिना पूछे ताला तक तोड़ देते हैं, वो तो आप फूल तोड़ने की बात कर रहे हैं। तो माली ने कहा सरकार हम आपको जाने नहीं देंगे अंदर, हम फूल तोड़ के यहां ला देते हैं। भगवान ने कहा हमें क्यों नहीं जाने दोगे? बोले सरकार हमारी पुष्प वाटिका को खतरा है। क्या खतरा है? बोले सरकार हमने सुना है कि आप पैर से छू देते हैं तो पत्थर भी अहिल्या बन जाता है, तो आप जब पेड़ों को हाथ से छुएंगे तो सारे पेड़ अगर अहिल्या बन के उड़ गए तो राजा हमको नौकरी से निकाल देंगे, हम नहीं जाने देंगे आपको। तो भगवान ने कहा ऐसा करोगे हमारे हाथ धो लेंगे, हम हाथ को धो लेंगे, पैर को धो लेंगे, तब तो कोई खतरा नहीं है। तो माली ने कहा फिर भी खतरा है, सरोवर की जो सीढ़ियां हैं वो तो पत्थर की हैं, जब सीढ़ी पर पैर रखोगे तो वो पत्थर भी अहिल्या बन के उड़ जाएंगे। तो बहुत सुंदर भक्ति की नोकझोंक है। बगिया बिच जाने न दई है, राम जी बिनती सुनो।
न दई
बगिया
बगिया बिच जाने न दई है, राम जी बिनती सुनो।
ए बगिया बिच जाने न दई है, राम जी बिनती सुनो। बगी
बगिया बिच जाने न दई है, राम जी बिनती सुनो।
अब भाई साहब थोड़ी मीठी मीठी ताली बजाते चलिए, अब माँ का दर्शन करना है, माँ आने वाली हैं।
चरण छुअते उड़ी गई शिला प्रभु,
चरण छुअत उड़ गई शिला प्रभु, कर छुअत बिटप उड़ जई है राम जी।
विनती सुनो,
कर छुअत बिटप उड़ जई है
राम जी विनती सुनो।
ए बगिया बिच जाने न दई है
राम जी विनती सुनो।
माली ने कई कारण बताए, भगवान सबका समाधान कर रहे हैं, लेकिन माली ने कहा जो सबसे भयंकर कारण ये है कि इस समय बसंत की ऋतु है, इतने भौरे, इतने मधुमक्खियां प्रभु आई हुई हैं फूलों का रस लेने, ये सारे फूलों को लेकर आपके मुख पर चिपक जाएंगे। भगवान ने कहा मेरे मुख पर क्यों चिपक जाएंगे? तज तज बिटप मधुप मत बारे, तज तज सुमन मधुप मत
बारे,
मुख पंकज पे मंड रही है राम जी
विनती सुनो।
मुख पंकज पे
मड़ रही है राम जी विनती सुनो।
भगवान ने कहा हमारे मुख पर क्यों आ जाएंगे? माली ने कहा आपके मुख पर इतने कमल खिले हुए हैं प्रभु, हमारी पुष्प वाटिका में इतना सुंदर कोई कमल नहीं है जो आपके मुख पर है। भगवान ने कहा कौन से कमल हैं? माली ने कहा नभ कंज लोचन कंज कर कंज
मुख पद कंजारुणम,
श्री रामचंद्र कृपालु
भज मन
हरण भव
भयदारुणम, हरण भव
कंज लोचन माने कमल जैसे नेत्र हैं, कंज मुख माने कमल जैसा मुख है, हाथ भी कमल जैसे हैं, पैर भी कमल जैसे हैं। आपके शरीर में तो हजारों कमल खिले हुए हैं। माली की भक्ति है, भगवान ने अंदर प्रवेश किया, बड़े प्रेम से पुष्प चुन रहे हैं। उसी समय जानकी जी का आगमन हुआ। अकेली नहीं आई हैं, सुबह के पांच बजे हैं। मां ने उनको भेजा है कि बेटी अब आपका स्वयंवर है, जाओ गिरिजा मैया का पूजन करके, पार्वती मैया का पूजन करके आशीर्वाद लेकर आओ। तेही अवसर सीता तहें आई, गिरिजा पूजन जननी पठाई, संग सखी सब सुभग सयानी, गावत गीत मनोहर वाणी। अकेली नहीं आई है, अष्ट सखियों के साथ हैं। ध्यान दीजिए, राधा जी भी अष्ट सखियों के साथ हैं और जानकी जी भी अष्ट सखियों के साथ हैं। मंगल गीत गाती हुई मां आ रही हैं। उन्होंने आते ही क्या किया? सरोवर में स्नान किया, गौरी का पूजन किया और पूजन करके गौरी से क्या मांगा? अपने लिए श्रेष्ठ वर मांगा। मां स्वयंवर है, मेरे अनुरूप योग्य वर मुझे प्रदान करें। लेकिन पूजा कैसे की? कई लोग हमसे पूछते हैं, महाराज जी पूजा कैसे करनी चाहिए, हमको सही पूजा की विधि बताइए। तो पूजा सीखनी है तो भक्ति माता से सीखिए ना। जानकी मैया कैसे पूजा कर रही हैं वैसे ही आप किया करिए। तो जानकी मैया कैसे पूजा कर रही हैं, आधी चौपाई में आपको पता लग जाएगा। पूजा कीन अधिक अनुरागा, पूजा
पूजा कीन अधिक अनुरागा।
थोड़ा सा राग बिगड़ रहा है, लेकिन अनुरागा में अनु पहले है, राग बाद में है। एक बार मीरा जी भजन गा रही थी तो एक बहुत बड़े संगीत के विशेषज्ञ ने कहा कि आपका राग बिगड़ गया मीरा जी। तो मीरा ने कहा राग की चिंता मत करो, अनुराग की चिंता करो। भगवान तो अनुराग पसंद करते हैं, इसलिए राग तब पहले से ही चेंज करके रखना चाहिए, उसी समय बदलेंगे तो वो। पूजा कीन अधिक अनुरागा,
पूजा कीन अधिक अनुरागा।
निज अनुरूप सुभग बर मांगा। पूजा की
कीन अधिक अनुरागा।
निज अनुरूप,
सुभग वर मांगा।
अधिक अनुराग के साथ पूजा की। थोड़ा ध्यान से देखिए, अनुराग किसे कहते हैं। जैसे आप मान लीजिए मंदिर में दर्शन करने गए, तो आपने क्या किया, हनुमान जी के दर्शन करने हैं, तो आपने बाहर से ही फूल ले लिए और बाहर से ही प्रसाद ले लिया।
अब अब तो खैर अच्छा अच्छा प्रसाद, यहाँ तो बाहर अच्छी अच्छी दुकानें हैं, बढ़िया पेड़े हैं, बढ़िया लड्डू हैं, बढ़िया ये है, बढ़िया वो है। लेकिन आप ज़्यादातर मंदिरों पे जब बाहर जाते हैं तो वहाँ चिनौरी दाना मिलता है, या तो चिनौरी दाना या परवल या ऐसी चीज़ें जिनको आप कभी नहीं खाते, आप तो उन्हें खाते नहीं हैं, लेकिन हनुमान जी को और देवताओं को वही अर्पण होता है। इक्कीस रुपए की थाली, इकतीस रुपए की थाली, इक्यावन रुपए की थाली, एक सौ ऐसे होता है। जब आप देवी का दर्शन करने जाते हैं, जैसे बेलोन भवानी अगर जाएंगे तो वहां क्या चढ़ाएंगे? चुनरी चढ़ाएंगे। कोई चुनरी इतनी सी होगी, कोई इतनी होगी, कोई इतनी होगी, ऐसे चुनरी। दुनिया के सबसे थर्ड क्लास कपड़े की बनी हुई चुनरी, आप में से कोई भी उस कपड़े को धारण नहीं कर सकता। मां के श्रृंगार का सामान दुनिया में सबसे थर्ड क्लास, यानी इक्यावन रुपए में पूरी पूजा सामग्री आ जा रही है। आप अगर एक फेयर एंड लवली भी खरीदेंगे तो भी इक्यावन की नहीं आएगी। तो आप ये ये है एक तरह से निपटाना, जिसे कहते हैं ना निपटाना किसी चीज को, राग। लेकिन जब वो अनुराग होगा तो आप फिर दिल से सोचेंगे कि मैं जगत जननी की पूजा करने आई हूं, तो मैं जगत जननी की पूजा कैसे करूं? क्या चिनौरी दाने से करूं? सबके घर में आटा है, सबके घर में गुड़ है, सबके घर में घी है। अपने घर में अगर हम आटे का थोड़ा सा हलवा बना लें अपनी कढ़ाई में शुद्धि के साथ, और एक टिफिन में ले जाएं और मां को कहें, मां अपने हाथ से तेरे लिए बना के लाई हूं, तो मां कितनी प्रसन्न हो जाएगी, मां को आनंद आ जाए। आपसे मां ने तो नहीं कहा कि मुझ पे चुनरी नहीं है, कि मुझ पे श्रृंगार का सामान नहीं है। आप जीवन में एक बार चढ़ाइए, जीवन में एक बार, लेकिन जिस दिन चढ़ाइए उस दिन कम से कम ऐसा तो चढ़ाइए जो मां पहन सके, यानी जैसा आप पहन सकते हो। मां से कह दीजिए जितनी तूने मुझे सामर्थ्य दी है उस हिसाब से मैं तुझे अर्पण कर रही हूं, तेरा तुझको अर्पण। एक बार चढ़ाइए जीवन में, तो मां को लगेगा कम से कम जीवन में इस व्यक्ति ने एक बार मुझे पहनने योग्य वस्त्र प्रदान किए। ये इसको कहते हैं अनुराग। निपटाइए मत पूजा को। हम देखते हैं कई जगह मंदिरों में लोग जाते हैं, बर्फी लेके जाएंगे प्रसाद चढ़ाने, हनुमान जी के मुंह पे सीधी बर्फी चिपका देंगे। अब आप यहां लेकर आए मिठाई का डिब्बा और यहां खोल के सीधे मेरे मुंह में। अरे भाई ये कोई तरीका थोड़ी है, आप सामने कहिए लीजिए लीजिए, आप आग्रह करिए। हमारे यहां नैवेद्यम निवेदयामी होता है। नैवेद्यम का मतलब ही जो निवेदित किया गया, बाकी सब चीजें समर्पयामी, जलम समर्पयामी, अक्षतम समर्पयामी, धूपम दीपम, लेकिन नैवेद्यम समर्पयामी नहीं होता, निवेदयामी, निवेदन करना।
और आप शंकर जी के ऊपर रखे आते हैं पेड़ा, बतासा। अब वो शंकर जी की पिंडी पर रखा है, कई जगह मंदिर का गेट नहीं होता तो वो भैरव देवता का वाहन आता है, फिर वो उसे चाटता है, उस पर चीटे की लाइन शुरू हो जाती है। तो सोचिए, थोड़ा निवेदन करिए दूर से। कई लोग आपने देखा होगा धूप बत्ती जलाएंगे तो बिल्कुल देवता की नाक के नीचे लगा देंगे। अब कोई आपकी नाक के नीचे धूप बत्ती लगा दे तो आपको सांस कैसे आएगी? कई भगत हमने ऐसे देखे जो कांवड़ लेकर आते और शीशे की उसमें जल लाते और फिर वो शीशे की जो गंगा जली होती है वो कांवड़ के दिन भीड़ होती है तो उन पर इतना धैर्य नहीं होता, तो दूर से शिवलिंग पर फेंक के मारते हैं। पूरे गर्भगृह में कांच ही कांच। शंकर जी मुस्कुराते हैं, बहुत अच्छे बेटे, तूने मेरे कपाल पर बोतल फोड़ी, तेरा भी कपाल एक दिन ना फोड़ा तो मेरा नाम महाकाल नहीं बेटे। ये, ये पूजा है, पूजा को निपटाइए मत। आपके घर में आपका दामाद आता है तो आप कितनी सावधानी के साथ खातिर करते हैं। कोई भी वी I P आपके घर आएगा तो भी आप ध्यान देंगे, आप जगत के मालिक के पास जा रहे हैं पूजा करने। भाई साहब वो पत्थर की मूर्ति नहीं है, पत्थर होता तो आप जाते ही ना, मालिक है तभी तो जा रहे हैं। तो जब मालिक के पास जा रहे हैं तो उन्होंने गीता में कहा है, जो मुझे सगुण साकार मानकर पत्रम पुष्पम फलम तोयम जो भी श्रद्धा से अर्पण करते उसको मैं स्वीकार करता हूं। उसको वो स्वीकार करते हैं। ये मत सोचिए कि वो नहीं स्वीकार कर रहे हैं। इसलिए बहुत भाव से पूजा कीन अधिक
अधिक अनुरागा
निज अनुरूप सुभग।
बर मांगा।
इस चौपाई में आधी चौपाई है पूजा की पद्धति की, आधी चौपाई है मन की बात करने की। ध्यान दीजिए, सीता जी माता जी से मन की बात कर रही हैं, कर रही हैं कि नहीं? उन्होंने केवल उनकी आरती तो नहीं गाई, उन्होंने मन की बात की। मां आज मेरा स्वयंवर है, मां देख मेरे जैसा मुझे मेरी पसंद का वर होना चाहिए। ये मांग रही है कि नहीं? मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप कभी मन की बात करते हैं? पता नहीं हमारे सबके दिमाग में एक कैसेट फिट होती है, जाते ही हमारा टेप रिकॉर्डर ऑन हो जाता है। भगवान के सामने जाते ही वही रटी रटाई आपकी आरती, वही स्तुति जो आपको रटी हुई है, वही धन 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 धन। आजकल लोगों पर टाइम भी नहीं है, अब सुबह दुकान पे समय से जाना है, ऑफिस टाइम से जाना है, लेट उठेंगे, अखबार चाटेंगे, व्हाट्सएप चेक करेंगे, और किसी काम में जल्दी नहीं होगी। लेकिन जब जाने का समय आएगा तो जल्दी से नहाना, फिर नाश्ता लगा हुआ है टेबल पर, जल्दी से खाना, उससे पहले एक धूप बत्ती दीपक भी जलाना है भगवान के सामने, हनुमान चालीसा भी पढ़ना है। तो इतनी तेज पढ़ते हैं, हनुमान जी कहते हैं भैया तू जा, तू जा बाप, हम माफ कर, तू जा।
तो मन की बात करो ना कुछ, पांच मिनट शांति से बैठो, उनसे कहो हनुमान जी मुझे आजकल गुस्सा बहुत आता है प्रभु, आजकल मेरी आदत बन गई है सब कामों में कमी निकालने की, सब लोगों में कमी नहीं, प्रभु मुझे अपने अंदर की थोड़ी मन की बात करो। मान लो आपको कोई कष्ट भी चल रहा हो तो उसकी भी बात हनुमान जी से करो, आप उन्हें बताओ तो सही। तो आप जब मन की बात करेंगे तो मन की बात आप उसी से करते हैं जिसको अपना समझते हैं। आप उन्हें अपना समझो तो सही भाई साहब, ना करें उन समाधान तो मुझे बताइए फिर। लेकिन हम करते ही नहीं, हम वही रटी रटाई स्तुति। अरे कुछ आगे की क्लास में जाओ, एक बच्चा भी पाठ पढ़ता है तो अगली साल नया पाठ पढ़ता है, हम वही गाए जा रहे हैं, वो भी गाओ, कुछ नई भी करो, थोड़ा सा मन की बात। तब देखिए ऐसा पूजन किया जानकी मां ने कि मां इतनी प्रसन्न हो गई कि तुरंत राम जी का दर्शन करवा दिया। पूजा करते ही राम जी का दर्शन हो गया। एक सखी ने कह दिया वो आए हैं, पूछा कौन, वो बोल नहीं पाई पूरा, उसकी आंखों से झरझर झरझर आंसू शुरू हो गए। गद गद गिरा नयन बह नीरा। जानकी जी उसी सखी के पीछे पीछे चली, वो ही लेकर चली। वो सखी कितनी अच्छी कथावाचक रही होगी। कथावाचक का यही अर्थ होता है कि वो आपके मन में परमात्मा के दर्शन की उत्कंठा जगाते हैं। उस सखी ने ऐसा वर्णन किया, जानकी जी उसके पीछे पीछे चली। अब जानकी जी चली तो पैरों के नूपुर बजे, कंगन बजे, ये बजा वो बजा। आ, माताएं सब पायजेब वगैरह पहले पहनती थी, सब हाथों के कंगन, सब कंकन किंकिनी नूपुर धुनि सुनी,
कंकर किंकर नूपुर धुनि सुनी,
कहत लखन सन राम हृदय गुनी।
कंकर किंकर नूपुर धुनि सुनी, कहते लखन सन हृदय गुनी।
सीता जी के पायजेब की, कंगनों की, सबकी आवाज सुनकर राम जी ने लक्ष्मण जी से कहा, तात जनक तनया यह सोई, धनुष जग जही कारण होई। अभी दिखाई नहीं पड़ रहा, कुछ अंधेरा हो रहा है, लेकिन जानकी जी आ रही हैं तो जिधर से जानकी जी आ रही हैं उधर प्रकाश फैलता चला आ रहा है। और आगे का जो पंक्ति बोली है वो मैं आपको ध्यान चाहता हूं, उस पर जरा ध्यान से देखिए। भगवान सीता जी का इंट्रोडक्शन करा रहे हैं लक्ष्मण जी को कि पूजन गौरी सखी ले आई, करत प्रकाश फिरई फुलवाई। देखो ये जनक जी की बेटी को सखियां लाई हैं गौरी का पूजन कराने, लेकिन ये जो बेटी है ये प्रकाशवती है, ये जहां जाती है प्रकाश फैल रहा है।
मैं जब अशोक वाटिका में कथा करने गया एक बार, दो हज़ार नौ में हम लोग लंका में गए कथा करने सुंदरकांड की, तो अशोक वाटिका में पुजारी जी से पूछा जहां जानकी जी का मंदिर था, इस गांव का नाम क्या है? तो उन्होंने कहा इस गांव का नाम है सीता एलिया। मैंने उनसे पूछा what is the means of Elia? तो उन्होंने कहा Elia means the light of happiness, प्रसन्नता देने वाला प्रकाश, मन को प्रसन्न बना दे ऐसी लाइट। तो मेरे ध्यान में ये चौपाई आई, क्योंकि मां की कृपा जिस पर होगी, भक्ति का प्रकाश जिसके अंदर होगा, वो हर परिस्थिति में प्रसन्न रहेगा। देखिए, पहले उस जगह का नाम था लंका, जग विख्यात नाम ते ही लंका, लेकिन जब से जानकी जी का वास वहां पर हुआ तब से उसमें श्री जुड़ गया, उसका नाम हो गया श्रीलंका। इसलिए कथा भी श्री प्रदान करने वाली है। गोपियों ने कहा श्रवण मंगलम श्री मदादतम, भक्ति है ना, श्री प्रदान करती है। जो पड़ोस में शहर था, जिस होटल में हम लोग रुके थे, उस शहर का नाम था नुवारा एलिया। नुवारा मीन्स अग्नि, हनुमान जी ने उसी शहर में आग लगाई थी। तो जानकी जी प्रकाशवती हैं, शबरी प्रकाशवती हैं, इसलिए भगवान ने बूढ़ी शबरी को जो सौ साल की हैं उनको तीन बार भामिनी शब्द से संबोधित किया। भामिनी माने जो प्रकाश फैलाती है। कह रघुपति सुन भामिनी बाता। दुनिया की सबसे सुंदरी बनकर, विश्व सुंदरी बनकर सूपणखा आई, उसकी ओर देखा नहीं, और बूढ़ी शबरी को भगवान ने तीन बार सुंदरी कहा। उनकी नजर में सुंदरता के मायने दूसरे हैं। तो हम अपनी अपनी भूमिका को सोचें। हम जितने लोग यहां बैठे हैं, हम जहां रहते हैं समाज में, हम समाज में प्रकाश फैलाते हैं कि अंधकार फैलाते हैं? अगर हमारे द्वारा समाज में प्रकाश बढ़ रहा है तो हमारा जीवन सार्थक है। आप सबके द्वारा प्रकाश फैलना चाहिए। और भगवान के सामने सीता जी आ गई, वो लता के पीछे खड़े थे। लता ओट तब सखिन लखाए, श्यामल गौर किशोर सुहाए। जानकी जी को दिखाया, वो खड़े हैं दोनों भाई। और जैसे ही दोनों को देखा और राम जी को देखा तो नयनों ने पलके झपकना बंद कर दिया। थके नयन रघुपति छवि देखे, पलकन हूं परिहरि निमेषे, मंगल
रघुपति छवि भवन अमंगल हारी,
द्रवहु सुदशरथ।
अजिर बिहारी।
पलकों ने झपकना छोड़ दिया, पहचान गए नयन के ये मेरे धन है, मेरे प्राण धन है। एक टक निहार रही हैं, लेकिन बड़ी मर्यादित हैं। उनको लगा मेरी सखियां क्या कहेंगी, मैं लगातार इनको देख रही हूं, तो हृदय में रख लिया प्रभु को। अब अंदर दर्शन कर रही हैं, नयनों को बंद कर लिया।
तो राम जी निकल के सामने आए। फिर सखियों ने कहा अंदर नेत्र बंद मत करो, देवी का ध्यान बाद में करना, सामने देवता को देखो। फिर से नेत्र खोले तो सामने क्या दिखाई पड़ा? भगवान के माथे पर मोर का मुकुट। अब आइए, जो लोग राम और कृष्ण को अलग अलग समझते हो उन्हें बुला रहा हूं मैं, आइए देखिए। भगवान कृष्ण ने मोर का पंख द्वापर में धारण किया, लेकिन भगवान राम ने मोर का पंख पुष्प वाटिका में धारण किया था। जानकी जी ने भगवान का पहला दर्शन मोर पंख के साथ किया। क्यों? क्योंकि जब भगवान पुष्प वाटिका में प्रवेश कर रहे थे तो एक मोर ने नाचते नाचते अपने सारे पंख गिरा दिए। लक्ष्मण जी ने एक उठाकर भगवान के मुकुट में लगा दिया। भगवान ने पूछा ये क्यों लगा रहे हो? बोले आपकी आपकी मर्यादा है, आपकी परंपरा है, जो आपके लिए सर्वस्व समर्पण करता है उसको आप मुकुट में धारण करते हैं। देखो जिन्होंने किया, हनुमान जी ने अपने जीवन का सर्वस्व समर्पण भगवान को किया, तो आज देश में राम जी के मंदिर कम है, हनुमान जी के ज्यादा है। भगवान ने उनको अपना मुकुट का मणि बना दिया। प्रहलाद ने अपनी जान की बाजी लगा दी, होली की आग में जलने को तैयार हो गया। आज प्रहलाद के नाम पर आप दुनिया का सबसे बड़ा त्योहार मनाते हैं, होली। जितने भी लोगों ने सर्वस्व समर्पण किया, हमारे क्रांतिकारी, हमारे योद्धा, वो सब हीरो हैं। इसलिए मोर का पंख भगवान धारण करते हैं। भगवान कहते हैं मैं वैसे तो सब में समान हूं, लेकिन मैं पक्ष लेता हूं किनका? जो मेरे होते हैं। इसलिए तो भक्त भगवान का होता है। जरा मोर पंख के साथ राम जी को प्रणाम करें। मोर पंख सिर सोहत नीके, आइए
हतनी मोर पंख सिर सो हतनी के, गुच्छ बीच बीच
आओ, गुच्छ बीच बीच कुसुम कली के मोर।
के, मोर पंख सिर सो हतनी के, गुच्छ बीच बीच कुसुम कली के।
जानकी जी दर्शन कर रही हैं। अब मैं मां के बीच में विघ्न बनना नहीं चाहता, वो दर्शन कर रही हैं प्रभु का। इस समय मोर पंख लगा हुआ है। जानकी जी के साथ अष्ट सखियां हैं और भगवान मोर पंख लगा के कृष्ण रूप में खड़े हैं और जानकी जी राधा जी के रूप में हैं। क्योंकि राधा जी के साथ अष्ट सखियां होती हैं, हम तो उनके बच्चे हैं। अब बच्चे माता पिता की शादी में शामिल तो होते नहीं है, क्योंकि तब तक वो होते ही नहीं है। तो बाद में वीडियो फिल्म देखते हैं कि नहीं शादी की, तो हम यहां बैठ के फिल्में ही तो देख रहे हैं, एक तरह से कथा ही तो सुन रहे हैं उनकी। तो जरा हम अभी आनंद ले लें, उस समय तो नहीं थे पुष्प वाटिका में, लेकिन यहां बैठकर तो आनंद ले लें।
तो आइए, आज राम जी कृष्ण रूप में हैं और राधा जी के रूप में मां जानकी हैं और हम सब उनके बालक यहां बैठे हैं। तो जरा भाव से ताली बजाकर, मीठे रस से भरे जी राधा रानी लागे महारानी, ए मन खारो खारो जमुना पानी लागे, मीठे
लागे लागे जी को रस से भरियो जी राधा रानी लागे
महारानी लागे, मन खारो खारो जमुना।
जी को पानी लागे।
देखो भैया, भगवान श्री कृष्ण की कोई भी मूर्ति सीधी खड़ी दिखाई नहीं पड़ेगी, हर मूर्ति में नृत्य करते हुए दिखाई पड़ेंगे। भगवान ने कहा कलयुग में टेंशन बहुत होगी, टेंशन कम करनी है तो दो काम करते रहिएगा, भजन गाते रहिएगा और नृत्य करते रहिएगा। अब मैं ये तो नहीं कहूंगा कि सब खड़े हो जाओ, लेकिन जिनका मन हो, और मीठे रस से भरे हो जी राधा रानी महारानी लागे, मन खारो खारो जमुना जी को पानी लागे, मीठे रस से भरे हो जी
लागे राधा रानी लागे महारानी लागे
मन खारो खारो जमुना जी को
पानी लागे।
जय हो। जमुना मैया कारी कारी राधा गोरी गोरी,
यमुना मैया कारी कारी राधा गोरी गोरी,
हे जमुना मैया कारी कारी राधा गोरी गोरी,
यमुना मैया कारी कारी राधा गोरी गोरी।
हे वृंदावन में धूम मचाई रही बरसाने की छोरी,
वृंदावन में धूम मचाई रही बरसाने की छोरी।
ब्रज धाम राधा जू की रजधानी लागे, रजधानी ए मन खारो खारो जमुना पानी लागे, ब्रज धाम राधा जू की रजधानी रजधानी मन खारो
लागे। जी को लागे, लागे। खारो यमुना जी को पानी लागे।
मीठे रस से भरे जी राधा
राधा रानी लागे लागे।
महारानी मन खारो खारो जमुना जी को पानी लागे, मीठे रस
से भरियो जी राधा रानी लागे महारानी लागे, मन खारो खारो यमुना जी को पानी लागे।
जय हो। देखिए कितनी सुंदर वंशी बज रही है, जिनकी अभी ताली नहीं बज रही उनको वंशी पुकार रही है। कान्हा नित मुरली में टेरे सुमिरे बारंबार,
कान्हा नित मुरली में तेरे सुमरे बारंबार।
हे कान्हा नित मुरली में टेरे सुमिरे बारंबार,
कान्हा नित मुरली में तेरे सुमरे बारंबार।
सुमिरे बारंबार। हे कोटिक रूप धरे मनमोहन तो न पावे पार,
कोटिक रूप धरे मन मोहन तो न पावे पार।
रूप रस की छबीली पटरानी लागे, पटरानी ए मन खारो खारो जमुना पानी लागे, रूप रस की
लागे खारो खारो यमुना जी को पानी लागे। छबीली पटरानी लागे, पटरानी लागे, मन खारो खारो यमुना जी को पानी लागे।
सबकी ताली भाव से मन। जय हो, जय हो। हाथी घोड़ा पाल की,
जय कन्हैया लाल की,
हे हाथी घोड़ा पाल की,
जय कन्हैया लाल की।
गोकुल में देखा वृंदावन में देखा रे, बंशी बाजे रे, श्याम संग राधा नाचे रे, श्याम संग।
राधा नाचे रे।
जय हो।
जय हो। राधा राधा नाम रटत हैं जो नर आठो याम।
राधा राधा नाम रटत है जो नर आठों याम।
सभी गाइए। हे राधा राधा नाम रटत हैं जो नर आठो याम।
राधा राधा नाम रटत है जो नर आठों याम।
तिनकी बाधा दूर करत है पावन राधा नाम।
तिनकी बाधा दूर करत है पावन राधा नाम।
हे राधा नाम से सफल जिंदगानी लागे, जिंदगानी हे मन खारो खारो जमुना जी को पानी लागे।
लागे।
हे राधा नाम से सफल
जिंदगानी लागे, जिंदगानी लागे।
मन खारो खारो
यमुना जी को पानी लागे।
मीठे रस से भरियो जी राधा रानी लागे, महारानी लागे। मन खारो खारो जमुना जी को पानी लागे। मन खारो
खारो यमुना जी को पानी लागे।
मन खारो खारो
यमुना जी को पानी लागे।
जय जय श्री राधे। भगवान का दर्शन करके जानकी जी वापस लौटी हैं। सखियों ने कहा स्वयंवर में चलना है, लेट हो जाएंगे, लेकिन घर नहीं गई। पहले जानकी जी गौरी मैया के उसी मंदिर में गई। माँ से कहा कि जब इतना सुंदर दर्शन करा दिया, यही मुझको वर रूप में प्राप्त हूं। बहुत सुंदर स्तुति की है मानस के दो सौ चौंतीसवें से दो सौ छत्तीसवें दोहे में, बालकांड में। आप कभी उसका पाठ करिए। पहली दो चौपाई हम लोग रोज मंगलाचरण में गाते हैं। जय जय गिरवर राज किशोरी, जय महेश मुखचंद्र चकोरी, जय गजबदन षडानन माता, जगत जननी दामिनी द्युति गाता। दो चौपाइयों में चार बार मां की जय बोली। ये बहुत ही साइंटिफिक और बहुत ही साइकोलॉजिकल स्तुति है मां की। देखिए, जानकी जी ने सबसे पहले पार्वती जी के पिताजी की जय बोली, मायके की जय बोली। गिरवर राज उनके पिताजी हैं। फिर पार्वती जी की जय बोली, जय जय गिरवर राज किशोरी, यानी आपके पिताजी की भी जय, आपकी भी जय। घर की कोई भी महिला हो जो घर की मालकिन होती है, आप उनके घर जाइए, उनके मायके की प्रशंसा करिए, तब देखिए वो कितनी प्रसन्न होंगी।
और फिर उनकी भी प्रशंसा करिए, फिर उनके बच्चों की प्रशंसा करिए, उनके पति की, जय महेश मुख चंद्र चकोरी, उनके पति की जय। फिर उनके दोनों बेटों की जय, जय गजबदन षडानन माता। आप इतना करके देखिए, वो बहन जी आपको चाय खाली नहीं पिलाएंगी, चकाचक नाश्ते के साथ, ये निश्चित है। प्रत्येक मां को अपने मायके की, अपनी, अपने पति की, अपने बच्चों की तारीफ अच्छी लगती है। और मां ने जो स्तुति गाई तो इतनी प्रसन्न हो गई मां कि उनकी मूर्ति को जो माला चढ़ाई थी वो माला खिसक गई। विनय प्रेम बस भई भवानी, खसी माल मूरत मुस्कानी। ये नियम है मूर्ति पूजा में कि आप कोई फल चढ़ाएं, कोई फूल चढ़ाएं, कोई माला चढ़ाएं, और अगर वो मूर्ति से खिसक जाए तो समझ लीजिए देवता प्रसन्न है, लेकिन जानबूझकर किनारे पर ही मत खिसका दीजिएगा, स्वाभाविक रूप से खिसके तो मैया प्रसन्न हो गई, मां ने आशीर्वाद दे दिया। आप सबको याद है, मनु जाहिरा चेउ मिलहि सोबर, सहज सुंदर सांवरो, ये आपको याद ही है। जानकी जी के बामांग फड़कने लगे। तो गौरी का आशीर्वाद लेकर मां जानकी आई और गुरु का आशीर्वाद जाकर राम जी ने लिया। कितने सरल मन के हैं, गुरु जी को बता दिया कि हम लेट इसलिए हो गए कि वहां जनक जी की बेटी आई थी, वो सामने आके खड़ी हो गई, पर फिर हमें होश ही नहीं रहा, हम खड़े ही रह गए। तो गुरु जी बड़े प्रसन्न हो गए, उन्होंने पूजा के फूल वूल लिए, पूजा की, गायत्री की माला जपी, दोनों भाइयों को बैठा लिया, यहीं बैठे रहो। और पूजा करके सुमन पाई मुनि पूजा कीन्ही, पुण्य आशीष दुह भाइन दीनी। देखिए, आशीर्वाद हर समय न लिया जाता है न दिया जाता है। आशीर्वाद का जो सबसे सिद्ध समय है वो तीन समय है, भोजनांते, संध्यांते, शिव पूजनते तथैव च। आपके घर कोई भोजन करके उठे तो, अपनी पूजा करके उठे तो, या कोई अनुष्ठान करके उठे तो, तब जो आशीर्वाद होता है वो सफल होता है। इसलिए गुरु ने जाते ही आशीर्वाद नहीं दिया, पहले अपनी गायत्री जपी, पूजा की, और उसके बाद दोनों के सिर पर हाथ रख के सुफल मनोरथ हो तुम्हार,
ही तुम्हारे
राम लखन सुनि भय।
सुखारे।
किसी ने पूछा, गुरुजी दोनों भाइयों को जरूरत नहीं थी, राम जी को जरूरत थी, आपने लक्ष्मण जी को क्यों आशीर्वाद दिया? गुरुजी ने कहा हम गुरु हैं, ये चेला है। जो भाव राम जी के मुख पर थे वही लखन जी के मुख पर थे, क्योंकि सीता जी के साथ अष्ट सखियों में उर्मिला जी भी आई थी, तो लक्ष्मण जी का नयन मटक्का वहां हो गया। गुरु जी समझ गए, इसलिए दोनों को आशीर्वाद दिया, सुफल मनोरथ हो ही तुम्हारा।
तो उनको गुरु का आशीर्वाद मिला, इनको गौरी का आशीर्वाद मिला। शतानंद जी आ गए बुलाने, भगवान रंगभूमि में आ गए हैं, आइए रंगभूमि में। रंगभूमि आए दो
दो भाई
असी सुधि सब।
पुरवासिन पाई।
भाई साहब, रंगभूमि पच्चीस किलोमीटर दूर है जनकपुर से, वहां धनुष धाम है। इसलिए मैं आपसे कह रहा था कि उस जिले का नाम ही धनुष जिला है। जनकपुर जिला अलग है, धनुष जिला अलग है। आज भी देख कर आइए, उस धनुष का, भगवान शिव का जो धनुष तोड़ा था, उसका एक हिस्सा, एक भुजा आज भी वहां पड़ी है। आज तक वैज्ञानिक नहीं समझ पाए कौन सी धातु का है, वो पता नहीं कैसी धातु है, वो पत्थर जैसी लगती है, लेकिन पूरी धनुष की एक भुजा है, चालीस फीट लंबा है। कितना लंबा धनुष होगा। उस समय चौदह हाथ वाले लोग थे। तो पूरे जनकपुर राज्य में समाचार फैल चुका है, बैलगाड़ियों में भर के पैदल झुंड के झुंड लोग चले आ रहे हैं गीत गाते हुए। और यहां इतनी भारी भीड़ देखकर मंत्रियों को इस जनक जी ने पूछा, ये वी I P लोगों के प्रोग्राम में जनता क्यों आई है? ये लोगों का कार्यक्रम नहीं है, राजाओं का कार्यक्रम है। मंत्री ने कहा, ये आपके धनुष देखने नहीं आई, ये राम जी को देखने आई है जनता। राम जी के लोग, पूरा राज्य दीवाना हो गया है, क्या करें? अगर सब सोफों पे आगे लोग बैठ जाएंगे तो हम भेदभाव नहीं करते किसी में, तो लोगों को कैसे उठाएंगे, राजा कहां बैठेंगे? मंत्री ने कहा, इनको एक ऊंचे आसन पर बिठाइए जहां दूर से लोग दर्शन कर लें, तो जनता दूर बैठ जाएगी। राजा ने कहा कौन से आसन पर? मंत्री ने कहा जो आपने अपने दामाद के लिए बनवाया है। आजकल लोग शादियों में जरा और ज्यादा फोटो वोटो खिंचवाने के लिए ऊंचा मंच बनवाते हैं ना, वो लिफ्ट से भी उठा देते हैं दूल्हा दुल्हन को जयमाल के लिए। तो राजा जनक ने भी बहुत ऊंचा मंच बनवाया था। सब मंचनते मंच एक सुंदर विशद विशाल, और मुनि समेत दो बंधु तय बैठा
सुंदर विशद विशाल बंधु बन बैठा रे मही पार।
वहां बिठाया। राजा जनक ने मंत्रियों से कहा, अगर मैं इनको वहां बिठाऊंगा तो बाकी राजा युद्ध शुरू कर देंगे कि हमारा प्रोटोकॉल टूट गया, हम राजा ये राजकुमार ये हमसे ऊपर कैसे हो सकते। मंत्री ने कहा, महाराज गुरुजी को बिठाओ ना, विश्वामित्र जी के नाम पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं करेगा, और जब गुरुजी बैठेंगे तो चेले तो बैठेंगे ही साथ में, चेलों को कौन रोकेगा। तो गुरुजी के साथ जब बिठाया गया तो सबकी निगाहें मंच की ओर। आप देखिए जो ऊपर बैठता है उसी ये व्यासपीठ की, इसीलिए तो ऐसी परंपरा बनाई गई, ये थोड़ी ऊंची बना दी गई तो आप सबकी निगाह इधर हो जाती है।
तो सब सबको भगवान अलग अलग रूप में दिखाई पड़ रहे हैं। जो वीर राजा थे उनको महावीर के रूप में, जो दुष्ट थे उनको विकराल रूप में, राक्षसों को साक्षात यमराज के रूप में, जो साधु पुरुष थे उनको इष्ट देव के रूप में, जो ज्ञानी थे उनको प्रकाश के रूप में, जनकपुर के नर नारियों को अपने रिश्तेदार के रूप में, और राजा जनक जी और सुनैना जी को भगवान अपने पुत्र के रूप में दिखाई पड़ रहे थे। जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूर्ति देखी तिन। अपनी अपनी भावना के अनुसार दर्शन होता है। ये समझ लीजिए कि आप भारतवर्ष को देखिए, जिनके मन में भारत के प्रति मां वाली भावना है, उन्होंने वंदे मातरम बोला, वो भारत माता की जय बोलते हैं, उन्होंने वंदे मातरम बोल के फांसी के फंदे चूमे। लेकिन जिन्होंने भारत को मां नहीं माना, उन्होंने भारत के टुकड़े करवा दिए। वो अभी भी टुकड़े टुकड़े आजादी के नारे लगा रहे हैं। जिन्होंने गाय को मां माना, उन्होंने गाय के लिए कितने कष्ट सहे। आज देश में हमारे बरसाना में रमेश बाबा हैं, पैंतीस हजार गायों का पालन करते हैं। हमारे राजेंद्र दास जी महाराज हैं, दसियों हजार गायों का पालन करते हैं। राजस्थान में दत्त शरणानंद जी महाराज हैं, डेढ़ लाख गायों का पालन करते हैं। मैं बेंगलोर गया तो वहां एक चंदू सेठ जी हैं। मैं उनका व्यक्तिगत उदाहरण इसलिए देता हूं कि व्यक्तिगत अपने परिवार में कोई व्यक्ति इतनी गाय नहीं पालता जितनी वो सेठ जी पालते हैं। मैं स्पेशल उनसे मिलने गया, मैंने कहा मैं सुनना चाहता हूं आपकी कहानी। बोले महाराज जी अब मैं साठ साल का हूं, जब मैं बीस साल का नौजवान यहां आया था तो मैं बहुत मेहनत किया, मजदूरी किया, पल्लेदारी किया, लेकिन मैंने एक गाय रखी और उस गऊ का वंश मैंने कभी बेचा नहीं। उस गाय के भाग्य से मेरा भाग्य बढ़ता गया। आज दस एकड़ में उनकी कोठी है। बेंगलोर जैसे शहर में जहां लोगों को एक फ्लैट बहुत मुश्किल से मिल पाता है, दस एकड़ भूमि में पूरी कोठी है और कोठी केवल तीन सौ गज में है, बाकी में गाय है। दो हजार गाय हैं, दो हजार गाय। बोले मैं गायों के घर में रहता हूं, गाय मेरे घर में नहीं रहती, ये गायों का घर है। अपना घर तीन सौ गज में बना रखा है, गायों के लिए इतनी सुंदर सुंदर बिल्डिंगें बना रखी हैं। किसी से एक पाई का वो नहीं लेते सहयोग। आपको गाय को गुड़ खिलाना है तो उन्हीं के यहां से गुड़ लेकर आप खिलाइए, वही रखा रहता है। बहुत सुंदर सेवा, उसी एक गाय का वंश है पूरा।
अंबानी के बाद दूसरे नंबर पर उनका काम है देश में प्लास्टिक के दाने का। बोले ये गाय की कृपा है, ये भावना की बात है। हम लोग भावना नहीं होती तो गायों को जब तक दूध देती है जब तक पीते हैं, फिर निकाल देते हैं, फिर कहते हैं ये आवारा गाय है। आवारा गाय थोड़ी है, वो तो निकालने वाला आवारा है। जिसने निकाल दिया उसने जिम्मेदारी नहीं निभाई। गाय तो करोड़ों वर्ष से मनुष्य के साथ है, मनुष्यों ने हमेशा गायों का पालन किया है, लेकिन जब आप निकाल देंगे तो कहां जाएगी बेचारी। तो ये ये भावना का विषय है। गंगा को जिन्होंने मां माना वो भावना से आज भी पूज रहे हैं, और जिन्होंने केवल रिवर माना उन्होंने नदियों में नाले छोड़ दिए। एक भी दुनिया का वैज्ञानिक एक बूंद पानी बना नहीं सकता, लेकिन पूरे देश की नदियों को जहरीला बना दिया। तो ये भावना का विषय है, ये देश भावना का देश है। तो जाकी रही भावना जैसी। इसलिए राजा जनक ने भगवान को सबसे ऊंचे आसन पर बिठाया, दूतों को इशारा किया, दूतों ने राजा का प्रण सुनाया, है राजाओ, ये जो सामने भगवान शिव का धनुष है, राहु के समान कठोर, आपकी भुजाओं का बल चंद्रमा के समान है। ए नभुज बल विदु शिव धनु राहु
शिव धन राहु गर्व कठोर विदित सब काहू, राज समाज आज जोई तोरा, राज समाज आज जोई तोरा, राज समाज आज जोई तोरा।
सोई पुरार को दंड कठोरा, राज समाज आज जोई तोरा, राज तोरा राज समाज। ए त्रिभुवन जय समेत वैदेही विनय विचार भरे, त्रिभुवन जय समेत वैदेही विनय विचार भरे हटते।
विनय विचार बरे हटते ही, समेत वैदेही, विनय विचार बरे हटते, विनय विचार बरे हटते ही, विनय विचार बरे हटते ही।
दूतों ने घोषणा की, राजाओं, दूत भी बड़े ज्ञानी हैं। राजा तो प्रसन्न हो गए, हमारी भुजाओं का बल चंद्रमा के समान है। You know चंद्रमा में कितना बल होता है? जब पंडित जी से आप मुहूर्त निकलवाते हैं ना, वो चंद्रबल देखते हैं, आपकी राशि का चंद्रबल कितना है। क्योंकि चंद्रमा पूर्णमासी के दिन पूरी दुनिया के समुद्रों के पानी को बीस बीस मीटर उछाल देता है। ज्वार आता है, आपको एक बाल्टी पानी कुएं में से खींचना पड़ जाए तो आपको हाँफ जाते हैं। चंद्रमा का बल देखिए। लेकिन समझदार राजाओं ने मूर्ख राजाओं को समझाया, अगली लाइन नहीं सुनी, नृप भुज बल विधु शिव धनु राहु। शंकर जी का धनुष राहु है, राहु हमेशा पूर्णमासी पर चंद्रमा को खा जाता है। जब चंद्रग्रहण पड़ता है तो पूर्णमासी पे तो पड़ता है। समझदार राजाओं ने कहा आज ये धनुष तुम सबकी भुजाओं के बल को खा जाएगा, चक्कर में मत पड़ो। लेकिन मूर्ख राजा नहीं माने, सब जोर लगा रहे हैं, दस हजार राजाओं ने जोर लगा लिया। भूप सहस दस एक ही बारह का मतलब ये नहीं है कि दस हजार ने एक साथ जोर लगाया, एक राजा को एक बार ही ट्राई करने की अनुमति थी।
और जब सब मुंह लटका के बैठ गए तब राजा जनक को क्रोध आया और वो खड़े होकर बोले, अब कोई अपने को वीर मत बोलना। अब जनि को माखे भट मान, वीर विहीन मही जा।
मैं आनी।
मैं समझ गया हूं कि पृथ्वी वीरों से खाली हो गई है। इतनी डांट सुनने के बाद भी कोई राजा नहीं गया। राजा जनक ने अपने मंत्री से पूछा कि जब इन पर धनुष टूटा नहीं है, सब फेल हो गए टेस्ट में, तो बैठे क्यों, जाते क्यों नहीं? मंत्री ने कहा महाराज अभी इनको एक आशा बाकी है। कौन सी आशा बाकी है? बोले जानते हैं कि धनुष किसी पर टूटा नहीं और राजा बिटिया को कुंवारी तो रखेगा नहीं, तो अपनी बिटिया को अंत में हार के कहेगा निराश होकर, बिटिया रानी माला उठाओ और एक चक्कर लगाओ और जो पसंद आए उसके गले में डाल दो। तो ये उसी चक्कर में बैठे हैं, ये राजा उसी चक्कर में बैठे हैं कि शायद हमारे गले में माला पड़ जाए और तो कोई पसंद आया नहीं। तो राजा जनक फिर से खड़े हुए और उन्होंने राजाओं को लड़का, ताजा हुआ आशा त्यागो। राजाओं ने कहा फिर क्या करें? बोले निज निज ग्रह जाहू, अपने अपने घर जाइए। आपसे नहीं कह रहे हैं, आप तो आज आरती की, एकादशी की पुण्य वेला में भगवान के विवाह की आरती करेंगे थोड़ी ही देर में। वो राजाओं से कह रहे हैं अपने अपने घर जाइए। राजाओं ने कहा बिटिया को कुंवारी रखेंगे क्या, शादी नहीं करेंगे क्या? तब राजा जनक ने कहा अरे लिखा न विधि वैदेही विवाहू,
विधि वैदेही विवाहु, लिखा न विधि वैदेही विवाहु,
ए लिखा न विधि वैदेही विवाहू।
लिखा न विधि वैदेही विवाहु।
विधाता ने मेरी बेटी के हाथ में शादी की रेखा खींची नहीं है। इतना सुना तो लक्ष्मण जी खड़े हो गए एकदम, ना उन्होंने चाचा जी कहा, ना अंकल जी कहा, ना ताऊ जी कहा, सीधे जनक। आज जनक जी की भद्रा उतरेगी, आप देखिए। सीता जी के स्वयंवर पर जनक जी की भद्रा दो लोगों ने उतारी, पहले लक्ष्मण जी ने और फिर परशुराम जी ने। अभी लक्ष्मण जी उतारे, ए जनक! लक्ष्मण जी एकदम लाल लाल, गलत बोलता है, इतना बड़ा ज्ञानी होकर तू कहता है कि विधाता ने शादी की रेखा नहीं खींची, तूने विधाता का रजिस्टर कब पढ़ा बता, कैसे तूने ऐसा स्टेटमेंट दिया?
बोल रहा है पृथ्वी वीरों से खाली हो गई है, जहां रघुवंशी कोई बैठा हो वहां कोई के पृथ्वी वीरों से खाली हो गई है। वीरता देखना चाहता है, मेरे प्रभु आज्ञा दें, इस धनुष को उठाकर सौ योजन की दौड़ लगा के आऊं। धनुष तोड़ने की बात छोड़ जनक, पूरे ब्रह्मांड को कच्चे घड़े की तरह फोड़ दूं। बोल क्या करना। ए कही जनक जैसे अनुचित वाणी, रघुवंशन में जय कोई
अनुचित वाणी विद्यमान रकुल मन जानी, जे कोई होई ते समाज अस कहे न कोई, ते समाज अस कहे न कोई, ते समाज अस कहे न कोई।
एकदम लक्ष्मण जी लाल लाल। गुरुजी ने कहा लखन इतने लाल क्यों हो रहे हो बेटा? लखन जी ने कहा गुरुजी आप पीले है गए हो, हमें या हमारे लाल हैनों पर रोए कि आप पीले है गए। गुरुजी ने कहा हम पीले कैसे है गए? बोले देखो सुबह आप आशीर्वाद दे रहे थे कि सुफल मनोरथ हो तुम्हारे, और सबने जोर लगा लिया, आपने एक बार भी भगवान को नहीं कहा कि धनुष तोड़ो। गुरुजी ने कहा कि बेटे तू चेला है, मैं गुरु हूं, गुरु को पता है कि आज्ञा कब देनी है। अच्छा लखन ये बता कि सूरज जब तक कब निकलता है? जब पूरब की दिशा लाल हो जाती है। अभी तक लाली प्रकट नहीं हुई तो सूरज कैसे प्रकट होता? अब लाली तूने प्रकट की, अब सूर्य को मैं प्रकट करूंगा। और लखन सुन, अगर मैं राम को पहले ही कह देता कि धनुष तोड़ो और वो तोड़ देते तो ये बाकी राजा क्या कहते? बोले इन्होंने तोड़ दिया तो क्या हो गया, हम भी तोड़ देते, ऐसी तो बोलते हैं। फिर क्या होता? लड़ाई होती। इसलिए अब ये सब हार के झक मार के बैठ गए। अब मैं राम को कहूंगा कि धनुष तोड़ो, उसके बाद कोई चैलेंज नहीं करेगा। तब गुरुजी ने राम को कहा, उठहु राम भंजहु भव चापा, मेटहु तात जनक पर।
भंजहु भव चापा, मेटहु तात जनक परितापा।
लेकिन राम खड़े नहीं हुए। उन्होंने पहले क्या किया? सुन गुरु बचन चरण सिर नावा, हर्ष विषाद न कछु।
रस विषाद न कछु उर आवा।
भगवान हमको एक बात सिखा रहे हैं कि जब भी किसी महत्वपूर्ण काम पर आप जा रहे हो, घर में माता हो, पिता हो, गुरु हो, जो भी आपके बड़े हो, आशीर्वाद लेके जाओ। भगवान पहले लेट गए चरणों में, दंडवत हो गए गुरु। हालांकि सुबह भी प्रणाम किया था, लेकिन अब चूंकि स्पेशल अभियान पर जा रहे हैं इसलिए फिर से प्रणाम किया। और उसके बाद बिल्कुल सहज भाव से जैसे कोई शेर जा रहा, सब निहार रहे हैं। और जानकी जी तो प्रार्थना कर रही हैं, हे गणनायक वरदायक देवा, आज लगे कीन्ही तू सेवा, तो बार बार विनती सुन मोरी, करो चाप गुरता ते थोरी, हे भवानी हे शंकर कृपा करो। भगवान ने देखा जानकी जी कांप रही हैं, जानकी जी के चेहरे पर इतनी टेंशन, भगवान को लगा लेट हुआ तो कहीं इनको प्राण ना निकल जाए। तो तुरंत धनुष को ताका। लक्ष्मण जी फिर खड़े हो गए। गुरुजी ने कहा अब क्या बात है? बोले धनुष को ताक रहे हैं, अब ये टूट गयो। भगवान जिसकी ओर ताकते हैं वो गया, और ये धनुष टूटेगा गुरुजी तो इतनी तेज टंकार होगी कि पृथ्वी हिल जाएगी, सुनामी की लहरें, भूकंप के झटके, तमाम प्रलय आ जाएगी। मैं शेषनाग हूं, पृथ्वी मेरे शीश पर है, मेरी जिम्मेदारी है कि पृथ्वी हिलने ना पाए, इसलिए मैं अपने दिक्पालों को सावधान कर रहा हूं। ए दिस्कुंजर
कवटे गोला धरौ धरम धन भीन डोला।
राम जय शंकर धर तोरा,
शंकर तोरा होय सजग सुन आयस मोरा, होय सजग सुन आयस मोरा, होय सजग सुन आयस मोरा।
जैसे ही लक्ष्मण जी ने सावधान किया, भगवान ने लखन की ओर देखा, लखन, लक्ष्मण जी ने कहा प्रभु ग्रीन सिग्नल है, लाइन क्लियर है, मैंने सब इंतजाम कर दिया है, बस आपको तो ई वी एम पर बटन दबाना है बस। और जैसे ही लक्ष्मण जी का ग्रीन सिग्नल मिला, भगवान ने धनुष की तीन परिक्रमाएं करके महादेव को प्रसन्न किया, त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम। और उसके बाद मन ही मन अपने गुरु वशिष्ठ को प्रणाम किया। मर्यादा पुरुषोत्तम की मर्यादा देखिए, अपने कुल गुरु को नहीं भूले। विश्वामित्र को तो प्रणाम करके आए, लेकिन वशिष्ठ जी को भी वहीं से मन ही मन प्रणाम किया अयोध्या में। मन ही मन प्रणाम गुरु की ना
राम गुरु की ना अतला उठाए धनु लीना, चढ़ावत खेचत काड़े, काउन लखा देख सब ठाड़े, काउन लखा देख सब ठाड़े, काउन लखा देख सब ठाड़े।
एक भगवान ने कब धनुष को उठाया, कब डोरी को चढ़ाया, कब खींचा, कब तोड़ा, कोई समझ नहीं पाया। आसमान में एक बिजली जैसी कड़की कड़ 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 की ध्वनि हुई। दैछन राम मध्य धन तोरा दैछन
मध्य धन तोरा भरे भुवन ध्वनि घोर कठोरा, राम मध्य धन तोरा भरे भुवन ध्वनि घोर कठोरा, भरे भुवन ध्वनि घोर कठोरा, भरे भुवन ध्वनि घोर कठोरा।
बोलिए राजा रामचंद्र भगवान की
जय।
टूट गया। जय हो। धनुष टूटा, इतनी जोर की टंकार हुई कि सूर्य भगवान के घोड़े उल्टी दिशा में भागे। सूर्य भगवान के घोड़े उधर को भागे और बाबा इधर को गए। इतनी जोर की टंकार थी कि देवताओं ने कान बंद कर लिए। भरे भुवन घोर कठोर रब रवि
भुवन घोर कठोर रब रब बाज तज मारग चले, चिक्करही दिग्गज ढोल अहि मही खोल पूरब कल मले।
सुर असुर मुनि कर कान दीने
असुर कान दीन सकल विकल विचारही, दंड खंड राम तुलसी जयति बचन उचारही, जयति बचन उचारही, जयति बचन उचारही।
को तुलसी तुलसी। बोलिए लखन सिय रामचंद्र की। भगवान का जो संकल्प था वो पूरा हो गया। राजा जनक जी का दुख मिट गया। जानकी जी चाह रही हैं कि मैं दौड़ के माला पहना दूं, लेकिन मर्यादा है, जब तक घर का कोई बुजुर्ग ना कहे तब तक कैसे आगे बढ़ूं। आजकल की तरह नहीं कि अपने आप ही वैलेंटाइन कार्ड दे दिया, है? जब तक कोई घर का कहेगा तब। तो उनके कुलगुरु शतानंद जी महाराज ने कहा बिटिया माला पहनाओ। तब जानकी जी माला पहनाई है, लेकिन माला पहनाने में एक दिक्कत आ गई। राम जी थोड़े लंबे थे, उनको पाटे पर खड़ा किया गया तो और लंबे हो गए, मुकुट भी बंधा हुआ था। अब जानकी जी थोड़ी छोटी थी, अब उतनी छोटी नहीं थी, लेकिन पुराने जमाने में सास को छोटी बहू बहुत अच्छी लगती थी। सास कहती थी बहू मेरी बटुआ सी है, है?
आजकल लड़की देखने जाते हैं तो इंची टेप संग लेके कितने फीट कितने इंच। तो अब जानकी जी खड़ी हैं, माला पहनाना चाहती है, उनको लगता है कि हाथ छोटा ना रह जाए, कहीं माला पहुंच ना पाए, तो उन्होंने भगवान को आंखों में इशारा किया, प्रभु थोड़े झुक जाइए। भगवान ने कहा देखो जानकी जी, हम तो कभी अकड़ कर खड़े नहीं होते, हम तो बहुत विनम्रता से झुककर ही खड़े होते हैं शील के साथ, लेकिन हमारे हर काम में एक मर्यादा है, हम एक लिमिट तक झुक सकते हैं, क्योंकि दस हजार राजा दुनिया के बैठे हैं, वो देख रहे हैं, क्या कहेंगे कि पहले दिन से ही घरवाली के सामने सरेंडर, इससे ज्यादा नहीं झुक सकते। जानकी जी बोली प्रभु मैं इन्हें यही दिखाना चाहती हूं कि आप में कोई अहंकार नहीं है, जबकि आपने धनुष तोड़ दिया और ये कितने तन के बैठे, अकड़ के बैठे हैं। बहुत कहा, लेकिन भगवान ने कहा इससे ज्यादा नहीं झुकेंगे। तब लक्ष्मण भैया, लखन भैया आप कुछ करो। क्या करूं बहन, क्या करूं भाभी जी? बोले मेरे पैर वाली धरती को थोड़ा उठा दो, मैंने सुना है आप शेषनाग हो ना, तो धरती को आप कर सकते हो, तो इधर की धरती उठा दो। और लक्ष्मण जी ने कहा भाभी जी आप पूरी दुनिया में सुनामी आ जाएंगी, एक मिलीमीटर भी धरती का लेवल अगर इधर से उधर हो गया, आपका उद्देश्य क्या है धरती उठवाने का? बोले मेरी माला पड़वाओ। अरे तो बस इतनी सी बात, ले, अभी तक हमने भगवान के पैर तो छुए नहीं जब से इन्होंने धनुष तोड़ा है। तो लक्ष्मण जी सीधे भगवान के चरणों में साष्टांग दंडवत हुए, लेकिन भगवान तो जानकी जी को देख रहे थे, उन्हें पता ही नहीं कि चरणों में लक्ष्मण जी गिर गए। तो सखियों ने कहा देखो कितनी सुंदर जोड़ी है, एक भैया ठाड़े और एक भैया पड़े। गावही छवि अवलोक
अवलोक सहेली,
गावही छवि।
अवलोक सहेली,
जैसे ही सखियों ने गाया तो राम जी को ध्यान आया कि लक्ष्मण जी नीचे, और राम जी जैसे ही लक्ष्मण जी को उठाने झुके तो सीए जयमाल राम
राम उर मेली, सिय जयमाल राम उर मेली,
हो रही जय जयकार किशोरी मोरी छोटी सी,
अब हो रही जय जयकार किशोरी मोरी छोटी सी।
झुक जइयो ललन रघुबीर किशोरी मोरी छोटी सी, झुक जइयो ललन रघुबीर किशोरी मोरी
छोटी सी।
अब जानकी जी की वरमाला गले में पड़ गई। अब वो कौन हो गए? सियावर। जैसे शंकर जी हो गए पार्वती पतये, ऐसे वो हो गए सियावर। और तभी से आपने जय बोलनी शुरू की, बोल सियावर रामचंद्र की।
जैसे ही जयमाल पड़ी, लोग न्योछावर कर रहे थे, तमाम प्रकार की क्रियाएं चल रही थीं, उसी समय राजाओं में लड़ाई शुरू हो गई। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, मैं जिस प्रसंग की ओर आपको लेके चल रहा हूं उसके बारे में लोगों ने बिल्कुल उल्टा संदेश दे रखा है देश में। मैं आपका ध्यान दिलाना चाहता हूं, क्योंकि आप भगवान के सब भक्त लोग बैठे हैं, आप लोगों के कंसेप्ट क्लियर करें, ये आपकी जिम्मेदारी है। उस समय वो दस हजार राजा राम लक्ष्मण को मारने पर उतारू हो गए। उन्होंने कहा हमारे रहते हुए ये कैसे ले जा सकते हैं, मार दो, छीन लो, पूरा विपक्ष एकजुट हो जाओ, तीसरा मोर्चा बना लो। समझदार राजाओं ने पूछा, मान लो ये दो सबने मिलकर दोनों बच्चों को मार भी दिया तो फिर सीता जी से शादी कौन करेगा, कैसे तय करोगे? बोले फिर आपस में लड़ेंगे। ये हो रहा है कि नहीं हो रहा है? फिर आपस में लड़ेंगे तो यह बहुत भारी बहुत भारी रक्तपात होने की आशंका हो गई। उसी समय दक्षिण दिशा से एक भयंकर तूफान आया और वो तूफान के आते ही सारे राजा जमीन पर लेट गए। एकदम पूरी सभा शांत हो गई। तूफान के रूप में भगवान परशुराम का आगमन हुआ। बोल परशुराम भगवान की जय। देखिए, इस प्रसंग को आपने बहुत बार सुना होगा, रामलीलाओं में भी, सीरियलों में भी, राम कथाओं में भी। मैं आपको एक दूसरी दृष्टि निवेदन कर रहा हूं कि उस दिन अगर भगवान परशुराम ना आते तो राम जी के माथे पर कितना बड़ा कलंक लगता कि इनकी शादी में दस हजार राजा मारे गए थे। क्योंकि राजा अगर इनसे लड़ते तो फिर मारे जाते, राजा ही मारे जाते, प्रभु को तो नहीं मार सकते थे। लेकिन परशुराम जी के आगमन होने से एक भी बूंद खून की नहीं बही, even not a single drop. और बिना खून बहे राम दुनिया के सबसे बड़े योद्धा, सबसे बड़े महामानव के रूप में स्थापित हुए। वो किसने स्थापित किया? भगवान परशुराम ने। कुछ लोग कहते हैं कि वो ब्राह्मणवादी थे और कुछ लोग कम कहते हैं ये ब्राह्मण समाज ने ही ज्यादा सिद्ध कर दिया है, क्योंकि वही अपनी पत्रिकाओं पर परशुराम जी छापे रहते हैं। क्या ब्राह्मणों में और कोई महापुरुष नहीं हुए? पूरी दुनिया के जितने महापुरुषों की गिनती गिनोगे तो निन्यानवे परसेंट तो उन्हीं में निकलेंगे, तो उनको भूल गए। भगवान कभी जातिवादी नहीं होता। अगर वो ब्राह्मणवादी होते तो एक भी पंडित जी मुझे यहां ये बता दें कि वो अपना धनुष किसी ब्राह्मण को देकर क्यों नहीं गए थे, जनक जी को देकर क्यों गए थे? जनक जी तो ब्राह्मण नहीं थे।
अगर वो ब्राह्मणवादी होते तो अपना धनुष पंडित जी के घर रखकर जाते, ना कि राजा जनक के घर रख के जाते। अगर वो क्षत्रियों के दुश्मन होते तो उन्होंने जीवन में कभी भी रघुवंश पर या जनक वंश पर आक्रमण किया हो तो मुझे बताइए आप, किसी भी शास्त्र में लिखा हो तो। रघुवंश और जनक का वंश देश के दो बड़े राजवंश हैं। भगवान आएगा तो उसका एक ही डिपार्टमेंट होगा, परित्राणाय साधु नाम विनाशाय च दुष्कृताम। उस समय शासन क्षत्रिय ही करते थे, तो जो दुष्ट राजा थे उनको निपटाया उन्होंने। सज्जन राजाओं के तो वो समर्थक थे। इसलिए उनके बारे में कंसेप्ट क्लियर कर लीजिए, मैं निवेदन कर रहा हूं। वो अपना धनुष राजा जनक के यहां रखकर गए और बाद में राम जी को अपना धनुष देकर, जो दूसरा धनुष भगवान विष्णु का उनके पास था, वो देकर अपना फरसा भी वहां रख गए। इसलिए दूसरे जिले का नाम फरसा है। तप करने चले गए। वो आज भी हैं, आप उनका आशीर्वाद लेना चाहें तो वो आज भी हैं। वो सप्त चिरंजीवियों में से एक है। देश में परशुराम भगवान का सबसे ऊंचा मंदिर Meerut जिले में, जहां भगवान परशुराम का गुरुकुल चलता था। भीष्म उनके शिष्य हैं, कर्ण उनका शिष्य है, द्रोणाचार्य उनके शिष्य हैं, सांदीपनी उनके शिष्य हैं। यानी महाभारत के जितने योद्धा हैं वो परशुराम जी की शिष्य परंपरा के शिष्य हैं। उनका जो गुरुकुल चलता था वो बागपत जिले में पूरा महादेव का जो प्रसिद्ध शिवलिंग है उन्हीं के द्वारा स्थापित है, जहां तीन दिन में तीस लाख कांवड़ चढ़ती है। देहरादून दिल्ली हाईवे बंद रहता है चौदह दिन। पूरी दुनिया में किसी शिवलिंग पर तीन दिन में इतनी कांवड़ नहीं चढ़ती जो उस शिवलिंग पर चढ़ती है। अट्ठाईस बीघे का उनका खेड़ा है। मैंने उनका मंदिर बनवाने के लिए वहां पर सात बार कथा की है, कभी भी एक पाई नहीं ली। और उन कथाओं के प्रसाद से जो समाज में जागृति हुई, अभी सुनिए, जो समाज में जागृति हुई, आसपास के पचास गांव की सातों जातियों के प्रत्येक व्यक्ति के घर से, चाहे उसने एक ईंट दी चाहे एक रुपया दिया, वहां की समिति ने सब कलेक्शन करके दुनिया का सबसे ऊंचा परशुराम जी का मंदिर बना है। एक सौ ग्यारह फुट ऊंचा परशुराम जी का मंदिर, संसार का सबसे ऊंचा मंदिर। कभी देख कर आइए आप। हमने महापुरुषों को गलत अर्थों में प्रचारित करके समाज में घृणा बढ़ाने का काम किया, और यह काम हमसे अंग्रेजों ने करवाया। हमारे जो बिकने वाले विद्वान हैं उनको खरीदकर भारत के समाज को बांटने के लिए, सभी जातियों को आपस में बांटने के लिए अंग्रेजों ने ये चालें चली। उनके कितने षड्यंत्र मैं आपको बताऊंगा, अभी आगे कथा होगी। उन्होंने अपने एक आई ए एस ऑफिसर को सिख बना दिया, अमृत छकवा दिया, और उसने वहां जाकर जहर फैला दिया कि हिंदू और सिख अलग अलग हैं, जबकि सिख तो हिंदू धर्म की रक्षा के लिए ही बने थे। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने कहा था, सकल जगत में खालसा पंथ गाजे, जगे धर्म हिंदू सकल भंड भाजे।
ये जहर अंग्रेजों ने फैलाया। दो आई ए एस ऑफिसरों को उन्होंने दक्षिण भेजा, उत्तर दक्षिण में भयंकर विष फैला दिया। तमिलनाडु के सारे हिंदी के बोर्ड पोत दिए गए। उन्होंने कहा दक्षिण भारतीय रावण की संतान है, उत्तर भारतीय राम की संतान है। ये जहर उन्होंने फैलाया। इसलिए इंग्लैंड इतना सा देश है, जरा सा, उसके लोगों ने पूरी दुनिया पर शासन किया। अपने इंजीनियरों और डॉक्टरों के बल पर नहीं किया, अपने विद्वानों के बल पर किया। उनके विद्वानों ने पूरी दुनिया के इतिहास का अध्ययन करके लोगों को बांटा कि इनमें कैसे कैसे फूट डाली जा सकती है, उसका अध्ययन किया बाकायदा। आप ही की तलवारों को आप ही के खिलाफ इस्तेमाल किया। इसलिए परशुराम जी को ध्यान से देखिए। भगवान कृष्ण को सुदर्शन चक्र परशुराम जी ने दिया था और भगवान राम को अपना भगवान विष्णु का धनुष भी परशुराम जी ने दिया था। इसलिए वो धनुष यज्ञ, वो वाला धनुष यज्ञ नहीं था जो शिव जी का धनुष, वो तो टूट गया। असली धनुष यज्ञ तो परशुराम जी वाला था। इदम रामाय स्वाहा, इदम रामाय इदम नमम। राम रमापति कर धनु लेहु, खेचहु मिटे मोर संदेहु। तो देत चाप आप ही चल गयऊ, परशुराम मन विस्मय।
परशुराम मन विस्मय भयउ।
अब जो संवाद हुआ उसमें परशुराम जी ने कहा यदि आप नारायण हैं तो ये धनुष लीजिए। धनुष अपने आप चला गया, क्योंकि भगवान के शस्त्रों में ऑटोमेटिक पावर होती है। उसमें बाण भी चढ़ गया। परशुराम जी समझ गए तो साक्षात नारायण है। और उसके बाद जो स्तुति की है, कई लोग मुझसे पूछते हैं कि महाराज जी ऐसी स्तुति बताइए भगवान की कोई कि बहुत फायदा हो। अगर आप मुझसे पूछेंगे तो पूरे रामायण में भगवान की सबसे शानदार स्तुति भगवान परशुराम जी ने की है। सात चौपाइयों में नौ बार जय बोली है। जिस घर में स्तुति रोज गाई जाएगी उस घर की दसों दिशाओं में जय जयकार ही जय जयकार होगी। आप आज मेरे साथ दोहरा लीजिए, गाएंगे, एक मिनट लगेगा, सब लोग गाइए। जय रघुवंश बनज बन भानु, गहन दनुज कुल दहन कृशानु। जय सुर विप्र धेनु हितकारी, जय मद मोह कोह भ्रमहारी। दो चौपाइयों में तीन बार चार बार परशुराम जी ने जय बोल दी। जय रघुवंश बनज बन भानु, रघुवंश की जय हो। मैं इसलिए आपकी जय बोल रहा हूं कि आप देवताओं की, ब्राह्मणों की, वेदों की, गायों की रक्षा करने आए हैं। जय सुर विप्र धेनु हितकारी। और मैं इसलिए भी आपकी जय बोल रहा हूं कि जो भी आपकी कथा सुनेगा उसके दिमाग के चार दोष समाप्त हो जाएंगे, मद, मोह, क्रोध और भ्रम। जय मद मोह कोह भ्रम हारी।
फिर उनकी विनम्रता की, उनके स्वभाव की जय बोली। गाइए। विनयशील करुणा गुण सागर, जयति बचन रचना अति नागर। सेवक सुखद सुभग सब अंगा, जय शरीर छवि कोटि अनंगा। फिर दो बार जय बोली। हे राम, आप विनम्रता के सागर हैं। मैंने कितनी गालियां आपको दी, आप जब भी मुझसे बोले नाथ कहकर, तात कहकर, देव कहकर, पूज्य शब्द लगाकर बोले। हे नाथ, आप जैसी मीठी वाणी संसार में कोई नहीं बोल सकता, इसलिए मैं आपकी वाणी की जय बोल रहा हूं। जयति बचन रचना अति नागर। राम, आप जैसी सुंदर वचनों की रचना संसार में कोई नहीं कर सकता। आपका शरीर करोड़ों कामदेवों से भी सुंदर है, इसलिए मैं आपके शरीर की सुंदरता की जय बोल रहा हूं। मेरे मेरे इष्ट महादेव हैं और महादेव आप ही के नाम का जप करते हैं राम, इसलिए मैं आपकी जय बोल रहा हूं। हे कैलाश मानसरोवर में भगवान शिव के हृदय में विहार करने वाले राम, आपकी जय हो। सेवक सुखद सुभग सब अंगा, जय शरीर छवि कोट अनंगा। अगली लाइन गाइए। करऊं काह मुख एक प्रशंसा, जय महेश मन मानस हंसा। अनुचित बहुत कहे अज्ञाता, क्षमहु क्षमा मंदिर दो भ्राता। फिर परशुराम जी ने क्षमा मांगी, मैंने कितना आपको कड़ा कड़ा शब्द बोला प्रभु, और आप मुस्कुराते रहे, आप मुझे क्षमा कर दें जो मैंने अनुचित बोला। दोनों भाई आप तो नर नारायण हैं। जैसे झुके तो भगवान फिर चरणों में झुक गए। नहीं नहीं प्रभु, आप हमारे पूज्य हैं, आप हमारे पूज्य, हम तो आपके बच्चे हैं, आप क्षमा क्यों मांगेंगे। परशुराम जी की आंखों से आंसू बहने लगे। भगवान इतने विनम्र हैं। देखिए, बड़ा आदमी वो नहीं है जो अपनी गलती स्वीकार ना करे, बड़ा आदमी वो है अगर गलती स्वीकार, गलती उसको पता लग जाए तो वो क्षमा भी मांग ले। परशुराम जी ने क्षमा भी मांगी। और जब भगवान और झुके तो परशुराम जी और गदगद हो गए। फिर तीन बार जय बोली। इस प्रकार नौ बार नौ बार पूरी हुई। अब तक जिन्होंने ना बोली हो उनके लिए मौका है, ये तीन बार बोलेंगे। कही जय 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 रघुकुल के तू, भृगुपति गए बनही तप हेतु।
कही जय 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 रघुकुल केतु। तीन बार जय का मतलब है राम अयोध्या में, जनकपुर में, लंका में आपकी जय हो। हे राम, नगरवासियों में, ग्रामवासियों में और वनवासियों में भी आपकी जय हो। हे राम, ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों के द्वारा आपकी जय हो। सतोगुण, तमोगुण, रजोगुण, त्रिगुणों में आपकी जय हो। हे राम, पाताल में, पृथ्वी में और आकाश में भी आपकी जय हो। हे राम, बचपन में, जवानी में और बुढ़ापे में भी आपकी जय हो। हे राम, भूत में, वर्तमान में और भविष्य में भी आपकी जय हो। इस नौ जय के ऊपर पूरे नौ दिन की कथा हो सकती है। इतना अद्भुत प्रसंग है। इसको हमारे संतों ने परशुराम गीता कहा है। आप प्रतिदिन इस स्तुति को अपने घर गा सकते हैं। अब जिसकी परशुराम जी जय बोलकर गए हों, उसको दुनिया में और कौन से सर्टिफिकेट की आवश्यकता है। अब राजा दशरथ बारात लेकर आए हैं, जनक जी ने बुलावा भेजा है और राम जी का विवाह सीता जी से हुआ है। आइए, आप सभी बाराती बनेंगे, आप सभी घराती बनेंगे, ठीक है? क्योंकि अलीगढ़ में जनकपुरी भी है और अलीगढ़ में रघुवीरपुरी भी है, और यहां दोनों बीच में है। ये मंदिर दोनों के बीच में है भगवान श्री सीताराम का। इसलिए आप अपने को ही जनकपुर वाला मानिए, अपने को ही रघुवीरपुरी वाला मानिए और प्रेम से भगवान का विवाह की बहुत मंगल गीत सब लोगों को गाना है। तो जरा खड़े होकर गाएंगे तो आनंद आएगा, जरा जोश रहेगा आप में है। अरे सिया बनी दुल्हन दूल्हे रघुराई,
सिया बनी दुल्हन दूल्हे रघुराई,
जनकपुरी में बाहर देखो
आई। जनकपुरी में बाहर देखो आई।
सिया बनी दुल्हन दूल्हे रघुराई,
सिया बनी दुल्हन दूल्हे रघुराई,
सिया बनी दुल्हन दूल्हे रघुराई,
सिया बनी दुल्हन दूल्हे रघुराई।
जनकपुरी में बाहर देखो आई।
जनकपुरी में बाहर देखो आई।
सिया बनी दुल्हन दूल्हे रघुराई।
सिया बनी दुल्हन दूल्हे रघुराई।
जय जय।
कई लोग तो ऐसे खड़े हैं जैसे शोक सभा में खड़े हों। अरे भैया शादी में खड़े हो, थोड़ा कुछ हिलेंगे डुलेंगे कुछ। देखिए जो इस शादी में नाच लेंगे, जिनकी शादी नहीं हो रही उनकी शादी हो जाएगी, और जिनकी हो गई है उनका गृहस्थ जीवन और आनंद में हो जाएगा। इसलिए सब गाइए भाव से। मंगल मूल लगन दिन आवा,
मंगल मूल लगन दिन आवा,
ए हिम ऋतु अगहन मास सुहावा।
हिम ऋतु अगहन मास सुहावा।
राम जी के अंग पीतांबर सोहे,
राम जी के अंग पीताम्बर सोहे,
ओ सिया जूने सर पर चुनरी ओढ़ाई।
सिया जी ने सर पर चुनरी उड़ाई।
सिया बनी दुल्हन दूल्हे रघुराई।
सिया बनी दुल्हन दुल्हे रघुराई।
ए राम राम सिया राम, आ राम राम सिया राम, ए राम राम
राम राम सिया राम, राम राम सिया राम।
आ राम जय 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 हो। राम जी के माथे मुकुट विराजे,
राम जी के माथे मुकुट विराजे,
ए राम जी के माथे मुकुट विराजे।
राम जी के माथे मुकुट विराजे।
ओ सिया जुने मोतियन मांग भराई,
सिया जी ने मोतियन मांग भराई,
सिया बनी दुल्हन दूल्हे रघुराई।
सिया बनी दुल्हन दुल्हे रघुराई।
जनकपुरी में बाहर देखो आई,
जनकपुरी में बाहर देखो आई।
ए राम राम सिया राम, ए राम राम सिया राम, हाँ राम
राम राम सिया राम, राम राम सिया राम।
ए राम सिया बनी दुल्हन दूल्हे रघुराई।
सिया बनी दुल्हन दुल्हे रघुराई।
ए जनकपुरी में बाहर देखो आई।
प्रायोजक हैं डॉक्टर ऑर्थो वैदिक ऑयल एवं कैप्सूल, जोड़ों के दर्द की बेजोड़ दवा।
रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वॉश, इसमें है क्यूकम्बर के प्योर एक्सट्रैक्ट्स जो नेचुरली चेहरे को मॉइस्चराइज रखे। ये कोई कॉस्मेटिक नहीं, आयुर्वेदिक औषधि है।